जिंदगी में इंतजार नहीं कोशिश कीजिए जनाब, जिंदगी में इंतजार नहीं कोशिश कीजिए जनाब, क्योंकि इंतजार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कि कोशिश करने वाले छोड़कर जाते हैं। हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है आप सभी लोग एकदम शानदार, जिंदाबाद और ज़बरदस्त होंगे। तो बच्चों आइए हम और आप मिलके इस बैच में कोशिश करें कि आप जितने मार्क्स अभी टेस्ट में स्कोर कर रहे हैं, इस बैच को पढ़ने के बाद, इस बैच के खत्म होने के बाद आप अपने मार्क्स में 50 से 60 नंबर का इजाफा कर पाएँ। तो चलिए मिलजुल के कोशिश करते हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर वन है, लेक्चर है गतिकी के ऊपर। किसकी? गतिकी के ऊपर। तो अपना मास्टर एक्सप्रेस बैच मतलब रेलम पेल बैच, रेलम पेल बैच। तो हमें इस क्वेश्चन में, इस बैच में क्वेश्चंस की बेटा रेल बना देनी है, रेल। तो तैयार हैं आप सभी लोग? जल्दी फटाफट पेन पेपर पानी की बोतल जरूर साथ में रखें, तैयार हो जाइए, स्टार्ट करते हैं अपन। तो आज का अपन गोल देखेंगे कि हम आज कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं बेटा इस बैच में। तो इस बैच में, इस बैच में नहीं, इस लेक्चर में, बैच में तो बेटा सभी टॉपिक कवर करेंगे। इस लेक्चर में हम कवर करेंगे सरल रेखा में गति, आपेक्षिक गति और तल में गति। मतलब अपना जो kinematics वाला पार्ट होता है, गतिकी वाला भाग होता है, वो अपन इस लेक्चर में सलटाएंगे, खत्म करेंगे। अच्छा देखो, यहाँ पर अपन जो बेसिक चीजें हैं, डेफिनेशंस वगैरह पर उतना फोकस नहीं करेंगे क्योंकि ये रिवीजन बैच है। रिवीजन बैच मैं मान के चल रहा हूं कि आपने बेसिक चीजें पढ़ी हुई होंगी। अपन उन चीजों को देखेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। समझेंगे सभी चीज को, किसी चीज को छोड़ेंगे नहीं, लेकिन डेरिवेशन वगैरह है, किसी चीज का प्रूफ है, इससे अपन बचेंगे ताकि क्वेश्चंस ज्यादा सॉल्व कर पाए। ठीक है, ये प्रैक्टिस बैच है आपका। तो अपन बात करेंगे दूरी तथा विस्थापन से, दूरी तथा विस्थापन से। ठीक है, तो जब कोई वस्तु गति करती है, गतिमान होती है, तो दूरी या विस्थापन, दूरी तथा विस्थापन उसके बदलते हैं। अब दूरी होती क्या है, विस्थापन होती क्या है, इसको अपन समझेंगे। तो दूरी अपन कहते हैं पथ की वास्तविक लंबाई, पथ की वास्तविक लंबाई। सर कौन से पथ की वास्तविक लंबाई? हम कहेंगे बेटा जिस पथ पर वस्तु चल रही है उस पथ की वास्तविक लंबाई को अपन क्या कहते हैं, दूरी कहते हैं। ठीक है, विस्थापन क्या होता है? तो विस्थापन अपन कहते हैं प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी। प्रारंभिक जहां से आपने स्टार्ट किया है तथा अंतिम बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी को अपन क्या कहते हैं, विस्थापन, या न्यूनतम लंबाई को अपन क्या कहते हैं बेटा, विस्थापन कहते हैं। ठीक है, विस्थापन की दिशा प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु की ओर होती है। ठीक है, देखो मान लीजिए आपका प्रारंभिक बिंदु है, यहां से आप चलना स्टार्ट करें और चलते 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 पता नहीं आप कहां से घूम घाम के इधर गए, इधर गए और अंततः यहां पहुंचे।
ये आपका फाइनल पॉइंट है, फाइनल पॉइंट। तो दूरी क्या होगी बेटा? इस पथ की लंबाई, इस पथ की लंबाई क्या होगी बेटा? दूरी। और विस्थापन के लिए आपको क्या करना है? सिर्फ प्रारंभिक बिंदु देखना है और अंतिम बिंदु देखना है। तो यो से आपका प्रारंभिक बिंदु ये है, अंतिम बिंदु, इनको आप तीर से ज्वाइन कर दो, तीर से ज्वाइन करो। सर तीर की दिशा कैसे, तीर की दिशा कैसे? तो हम कहेंगे प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु की ओर। तो ये अपना प्रारंभिक बिंदु, ये अंतिम बिंदु, तीर से इसको जोड़ दो। तो यो क्या हो गया बेटा? विस्थापन। इस तीर की लंबाई विस्थापन का परिमाण होगा और तीर की दिशा विस्थापन की दिशा होगी, विस्थापन। ठीक है, यो विस्थापन से बेटा। और ये क्या है? दूरी, दूरी सही जाए ना। हाँ, हम्म, ये गाना है ना किसी सिंगर का, लेकिन यहाँ पर आपको दूरी सहनी है ताकि आईआईटी की सीट और आपके बीच की दूरी कम हो जाए, कम हो जाए। ठीक है, और बहुत जल्द ही मुझे उम्मीद है कि आपकी सीट और आईआईटी के बीच की दूरी, बीच की दूरी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, आप अपनी सीट अचीव कर लोगे। ठीक है, वास्तव में विस्थापन अंतिम स्थिति, अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति में परिवर्तन होता है। ये इंपॉर्टेंट चीज है। विस्थापन को अगर मैं x से प्रदर्शित करूं तो विस्थापन x is equal to होता है final position minus initial position, final position minus initial position. ये सब बहुत बेसिक बातें हैं, अपन ये नवमीं क्लास से या शायद उससे पहले से भी पढ़ना शुरू कर देते हैं। ठीक है, दूरी तथा विस्थापन के बारे में। तो देखो दूरी के बारे में मुख्य बातें, पथ की कुल लंबाई होती है, दूरी एक अदिश राशि होती है। ठीक है, दूरी को व्यक्त करने के लिए, दूरी को रिप्रेजेंट करने के लिए, लिखने के लिए हमें दिशा की आवश्यकता नहीं होती है मित्रों। दूरी कभी घट नहीं सकती है। अगर कोई वस्तु गतिमान है, गतिमान है तो दूरी हमेशा बढ़ती रहेगी। हाँ, दूरी नियत हो सकती है कि अगर कोई वस्तु चलते चलते रुक जाए, कोई वस्तु चलते चलते रुक जाए। जैसे मैंने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, इधर जा रहा था तबड़क तबड़क, घोड़े पे बैठ के जा रहा हूँ तबड़क तबड़क, फिर इधर मुड़ गया, इधर मुड़ गया, इधर मुड़ गया, तो दूरी लगातार बढ़ रही है। मैं इधर चला गया, इधर चला गया, दूरी बढ़ रही है, मैं इधर चला गया, दूरी अभी भी बढ़ रही है। अब मैं यहाँ रुक गया, मैं यहाँ रुक गया, मैं यहाँ पर बैठ के चाय पीने लगा। तो जब मैं यहाँ पर रुक गया, यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, तो दूरी नियत हो गई, अभी दूरी नहीं बढ़ रही है। अब मैं फिर यहां से चलना स्टार्ट करूंगा तो दूरी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है मित्रों, दूरी का मान कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। ठीक है, दूरी कभी विस्थापन से कम नहीं हो सकती है, दूरी कभी भी विस्थापन से कम नहीं हो सकती है। अच्छा, दूरी विस्थापन से कम तो नहीं हो सकती है, लेकिन दूरी और विस्थापन बराबर हो सकते हैं कब, अभी डिस्कस करेंगे। पहले अपन विस्थापन के बारे में भी कुछ पॉइंट डिस्कस कर लें बेटा फटाफट। Come on, come on everybody, सोना नहीं, सोना नहीं, जागते रहना है, जागते रहना है और तबाही मचाना है। प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु के बीच की न्यूनतम लंबाई, प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु के बीच की न्यूनतम लंबाई को अपन क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। ठीक है, यह सदिश राशि होती है। विस्थापन का मान धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य हो सकता है। विस्थापन कभी दूरी से ज्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि ये न्यूनतम लंबाई है। दूरी क्या है? पथ की वास्तविक लंबाई, वास्तविक लंबाई, और ये क्या है? न्यूनतम लंबाई। अब ये न्यूनतम लंबाई है बेटा, तो ये दूरी से तो कम होगी ही होगी। ठीक है, विस्थापन कभी भी दूरी से ज्यादा नहीं हो सकता है। ठीक है, अब बात आती है बेटा कि दूरी या विस्थापन कभी बराबर हो सकते हैं क्या? तो हम कहेंगे यस, दूरी और विस्थापन बराबर हो सकते हैं। ध्यान से समझना इस बात को, दूरी या विस्थापन बराबर हो सकते हैं। ठीक है, तो आप लोगों से जब मैं पूछता हूं कि दूरी और विस्थापन कब बराबर हो सकते हैं, तो आपका जवाब आता है कि सर जब वस्तु सरल रेखा में गति कर रही होती है तो दूरी और विस्थापन बराबर होते हैं। लेकिन इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है। ठीक है, वस्तु सरल रेखा में तो गति करे लेकिन दिशा ना बदले, दिशा ना बदले। जैसे इस प्रकार से वस्तु ने गति की, यहां पहुंच गई, यहां पहुंच गई वस्तु। ठीक है, तो वस्तु की जो दूरी है, दूरी ये वाली लंबाई क्या हुई बेटा? दिस इज दूरी, दिस इज दूरी, दूरी सही जाए ना। ये अपना इनिशियल पॉइंट, ये फाइनल पॉइंट। अब हम विस्थापन की बात करेंगे, तो विस्थापन के लिए हमें क्या करना है? सिर्फ और सिर्फ इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को एक तीर से जोड़ देना है। तो हम कहेंगे अइला, यहां पर दूरी और विस्थापन दोनों ही बराबर हैं। आपको तीर से दिख रहा होगा, जो मैंने ग्रीन कलर से या येलो वाली लाइन है वो किसको प्रदर्शित कर रही है? दूरी को। और जो मैंने तीर बनाया है, तीर बनाया है वो किसको बता रहा है? विस्थापन को। तो यो है विस्थापन बेटा। तो दूरी और विस्थापन बराबर है। ठीक है, दोनों वस्तुएं सरल रेखा पर चली। अब देखो ट्विस्ट कहां आता है। वस्तु अगर सरल रेखा में चलते चलते अपनी दिशा बदल लें, जैसे वस्तु यहां से यहां गई और फिर वस्तु यहां से लौट पड़ी, वस्तु को पता नहीं क्या हुआ, वस्तु यहां से लौट आई, वस्तु यहां से लौट आई, तो अभी भी वस्तु की गति सरल रेखा ही है। वस्तु की गति कैसी है? सरल रेखा। वस्तु यहां से चली, सरल रेखीय गति है, वस्तु यहां से चली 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 और यहां पर आ गई। तो ये वस्तु की अंतिम स्थिति और ये वस्तु की प्रारंभिक स्थिति। अब आप बताइए, वस्तु की गति सरल रेखीय ही है, यहां से गई जिस रेखा पर उसी रेखा के अनुदिश वापस आ गई, क्या दूरी और विस्थापन बराबर है? तो आप कहेंगे बिल्कुल बराबर नहीं है। जो पीले कलर की लाइन है वो दूरी को व्यक्त कर रही है और यहां पर जो मैं लाइन बना रहा हूं पिंक कलर की, पिंक कलर की, ये क्या है बेटा? विस्थापन है। ये इसका दिशा हो गया, ये प्रारंभिक पॉइंट, अंतिम पॉइंट, ये हो गया विस्थापन।
ठीक है, तो ये बेसिक चीजें हैं, इसको अपन कहते हैं दूरी, दूरी। चलिए अपन आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक सवाल, एक सवाल ध्यान देना, इसमें लोग गलतियां करते हैं, गलतियां करते हैं, आपको नहीं करनी है गलती समझने के बाद। एक कण x दिशा के अनुदिश गति करता है, उसका विस्थापन x बराबर इस समीकरण से दिया जाता है, तो कण का समय t बराबर जीरो से समय t बराबर तीन सेकंड में कितना विस्थापन होगा। तो लोग गलती क्या करते हैं, पहले देखो गलती, गलती ये करते हैं कि समय का मान कितना रख देते हैं, तीन सेकंड, और विस्थापन बता देते हैं, लिख देते हैं x का मान आ गया चालीस प्लस बारह इंटू तीन प्लस तीन का वर्ग। ठीक है, जोड़ लो जितना भी आ जाए, कितना आ गया जोड़ने के बाद, तो x का मान यहां से आ गया चालीस बारह तीन छत्तीस, तीन का वर्ग है कि घात तीन है, तीन की घात तीन होगा, तीन की घात तीन, तो तीन दर को नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस। ठीक है, कैलकुलेशन देखते चलना आप, चालीस और बारह तीन छत्तीस, समय तीन है और तीन का क्यू नौ तीन सत्ताईस। ठीक है, तो लोग कहते रहते हैं कि कह देते हैं कि सर ये आंसर हो गया विस्थापन का, विस्थापन का। ठीक है, लेकिन विस्थापन की बेटा परिभाषा ये नहीं थी, विस्थापन की परिभाषा ये नहीं थी। आपने कहा सर हम x का मान निकाल लेते हैं समय t बराबर तीन सेकंड पर, तो ही तो विस्थापन है। हमने कहा नहीं, विस्थापन की परिभाषा थी समय अंतराल, दिए गए समय अंतराल में स्थिति में परिवर्तन, स्थिति में परिवर्तन। तो हम विस्थापन x सदिश बराबर कैसे लिखेंगे, वस्तु की अंतिम स्थिति माइनस वस्तु की प्रारंभिक स्थिति। ठीक है, x दिशा में ही गति कर रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ, विस्थापन सदिश को हम लिखेंगे अंतिम स्थिति मतलब t बराबर तीन सेकंड पर वस्तु का विस्थापन, t बराबर तीन सेकंड पर वस्तु का विस्थापन नहीं, t बराबर t बराबर तीन सेकंड पर वस्तु की स्थिति, स्थिति माइनस t बराबर जीरो सेकंड पर वस्तु की स्थिति। अब अपन ज्ञात कर लेते हैं इसका मान कितना आया। ठीक है, तो t की जगह कितना रख दो बेटा, तीन रख दो, तो चालीस प्लस बारह इंटू तीन, बारह इंटू तीन, और t की जगह हमें तीन रखना है तो तीन की घात तीन माइनस, आप क्या करोगे यहाँ पर, जिंदगी की न टूटे लड़ी, इसमें आप t की जगह जीरो रखोगे तो चालीस प्लस ट्वेल्व इंटू टी की जगह जीरो रखो, जीरो की घात तीन, यहां से आप इसको घटाओगे तो आपको विस्थापन मिलेगा। This is the correct answer. यहां से घटाने के बाद जो भी मान आ जाए, ठीक है। तो विस्थापन क्या होता है, स्थिति में परिवर्तन। ओके, ऐसा तो यो वाला तो बेटा गलत से इस पर ध्यान मत देना।
अब देखो मजेदार सवाल, मजेदार सवाल, ठीक है, फिर से ध्यान देना। दर्शाए गए चित्र में एक आर त्रिज्या की बने क्षैतिज तल पर, दर्शाए चित्र में आर त्रिज्या की बलय, बने नहीं बलय, आर त्रिज्या की बलय क्षैतिज तल पर बेलनीय गति करती है, जो आधा चक्कर पूर्ण करने के बाद, आधा चक्कर पूर्ण करने के बाद, तो आधा चक्कर पूर्ण करने के बाद point P Q X Y बिंदुओं के विस्थापन ज्ञात कीजिए तथा यह भी बताइए कि किस बिंदु का विस्थापन अधिकतम होगा और किस बिंदु का विस्थापन न्यूनतम होगा। देखो अपने पास एक वलय है जिसकी त्रिज्या आपको दी गई है आर, त्रिज्या कितनी है, आर है। अब यहां पर point P, point Q, point X, point Y, ठीक है। अब ये वलय बेलनीय गति करती है, बेलनीय गति, रोलिंग मोशन, रोल करती है, और कितना रोल कर जाती है, आधा चक्कर। तो हमें बताना है कि आधा चक्कर रोल करने के बाद जो अलग अलग पॉइंट हैं एक्स वाई पी क्यू, इनके विस्थापन कितने हो जाएंगे। शुरू करें, शुरू करें, आप करोगे, खुद से करोगे, वीडियो पॉज कर लो, वीडियो पॉज कर लो, कोशिश करो, कोशिश करो, कोशिश तो करना है, कोशिश करते रहना है बेटा, इंतजार नहीं। इंतजार करने वालों को क्या मिलता है, जितना कोशिश करने वाले छोड़ जाते हैं वो। तो चलिए मैं भी कोशिश करूंगा आपके साथ। तो सबसे पहले हमने बनाई एक बला, बला नहीं बलाय, बलाय, बला के चक्कर में मत पड़ना बेटा, बला के चक्कर में पड़ोगे आईआईटी की सीट हाथ, हाथ से निकल जाएगी। हम्म, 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 यहाँ। तो यो अपना पॉइंट पी, यो क्यू, यो वाला था एक्स और यो वाला पॉइंट कितना था वाई, कौन सा था, वाई था, ऐसे ही थे, yes, X Y P Q. मैं चलो वाई को इधर बना देता हूँ, ये पॉइंट अपना वाई है और ये पॉइंट अपना एक्स है, ठीक है। अब इसको आधा चक्कर घुमाना है, आधा चक्कर घुमाना है। तो सोचो आधा चक्कर घूमने के बाद, आधा चक्कर घूमने के बाद इन पॉइंट की स्थिति क्या होगी। तो हम कहेंगे जब आधा चक्कर इसने घूमा, इस वलय ने, तो कुछ इस प्रकार की स्थिति हो जाएगी। मैं यहीं से बना लेता हूँ, आधा चक्कर घुमा दिया इसको हमने, ध्यान से देखते चलना है। आधा चक्कर के बाद यहां से देखो आधा चक्कर घुमाना है, तो आधा चक्कर के बाद बताओ पॉइंट्स कहां पहुंच जाएंगे। तो पॉइंट क्यू जो ऊपर था वो कहां आ गया, नीचे आ गया। पॉइंट पी कहां पहुंच जाएगा, ऊपर। तो यहां पॉइंट पी आ जाएगा, यहां पॉइंट क्यू हो जाएगा आधे चक्कर के बाद। अगर पूरा चक्कर होता तो पॉइंट की स्थितियां नहीं बदलती, आधा चक्कर हुआ। अब आधे चक्कर में देखो बेटा, आधे चक्कर में ये वाला भाग नीचे आ जाएगा, ये वाला भाग नीचे आ गया तो पॉइंट क्यू कहाँ पहुंच गया, इधर पहुंच गया, और पॉइंट पी कहाँ पहुंच जाएगा, ऊपर। तो ये पॉइंट पी यहाँ, पॉइंट क्यू यहाँ, ठीक है। आधे चक्कर में ये कितनी दूरी तय कर लेगा बताओ, इसका द्रव्यमान केंद्र, इसका केंद्र आधे चक्कर में कितनी दूरी तय कर लेगा बताओ जरा। तो आप कहोगे सर आधा चक्कर जब ये चलेगा, आधा चक्कर, तो ये जो परिधि का आधा भाग है ना, परिधि का आधा भाग ये जमीन को टच करेगा, परिधि का आधा भाग, ठीक है। तो परिधि का आधा भाग आगे चला जाएगा, तो जो द्रव्यमान केंद्र है इसका दूरी, इसके द्वारा तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी, पाई आर, पाई आर, त्रिज्या कितनी आर, क्योंकि परिधि कितनी होती है टू पाई आर, परिधि कितनी होती है बेटा टू पाई आर. आधा चक्कर कर रहा है तो आप देखो कि आधी बलय, आधी बलय जमीन के कांटेक्ट में आ जाएगी, तो ये वाली जो दूरी होगी उसका मान हो गया पाई आर, पाई आर, ठीक है, ऐसा। अब पॉइंट की स्थितियां, हमें क्यू और पी की स्थिति पता चल गई। अब सोचो, सोचो जरा सोचो, पॉइंट एक्स वाई कहाँ होंगे, तो हम कहेंगे ये ऐसा आगे गया, आगे गया, पॉइंट पी पहुंच गया इधर, तो पॉइंट वाई कहाँ आ गया होगा, पॉइंट वाई आ गया होगा बेटा इधर, ये पॉइंट वाई हो गया। और देखो आधा चक्कर घुमाना है इसको, आधा चक्कर घुमा के देखो तो पॉइंट एक्स कहाँ पहुंच जाएगा, इधर पहुंच जाएगा। पॉइंट एक्स कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, आधा चक्कर घुमाना है। तो मित्रों अलग अलग पॉइंट का विस्थापन देख लो। हम विस्थापन लिखते हैं, चलो किसका, पॉइंट एक्स का, पॉइंट एक्स का विस्थापन। तो देखो पॉइंट एक्स की ये प्रारंभिक स्थिति है और पॉइंट एक्स की यो फाइनल स्थिति से। तो देखो विस्थापन कितना हो गया मेरे लाल, ये वाली दूरी देखो लाल कलर से ही बनाई है मेरे लाल, ये आर, ये वाली दूरी भी कितनी त्रिज्या के बराबर आर, ठीक है। और यहां से यहां तक की ये दूरी, ये दूरी कितनी है, पाई आर है। तो इसका आंसर हो गया two R plus pi R, two R plus pi R. बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही, हमारा भी इतना ही आया है। हम कहेंगे वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ठीक है। अब अपन बात करते हैं किसकी, बाई पॉइंट के विस्थापन की। बाई पॉइंट, तो जरा बाई पॉइंट को गौर से देखो, बाई को गौर से देखो। तो बाई पॉइंट यहां था, यहां पहुंच गया, बाई पॉइंट का विस्थापन यो से यो। अब आप कुछ तिगड़म लगाओ, कुछ टेक्निक लगाओ कि आप बाई निकाल सकें, बाई निकाल सकें। तो आप कहेंगे सर बाई निकालने के लिए हम इसमें से ये दूरी कितनी है, पाई आर है, पाई आर में से एक ये वाला हटा दें और पाई आर में से ये हटा दें, ये आर हटा दें किस में से, पाई आर में से, और ये वाला आर हटा दें किस में से, पाई आर में से। देखो ये पाई आर है, पाई आर, पाई आर में से आर इधर हटाओ, आर इधर हटाओ, तो बिंदु बाई का विस्थापन मिला। तो बिंदु बाई का विस्थापन हो गया pi R minus two R, Pi r minus two r. ठीक बा सर, ठीक बा, ठीक बा। तो हमें दो पॉइंट के विस्थापन मिल गए। अब अपन बात करते हैं पी एंड क्यू की। तो पी पॉइंट की प्रारंभिक स्थिति देखो कहाँ है सर, ये रही, ये रही, ये पॉइंट पी की प्रारंभिक स्थिति और ये अंतिम स्थिति। तो ये जो मैंने तीर बनाया है, तीर बनाया है प्याज वाले कलर से, प्याजी कलर बोलते हैं हमारे यहाँ इसको। तो इस तीर की जो लंबाई है वो विस्थापन हो गया। अब तीर की लंबाई ज्ञात करने की कोई टेक्निक बताओ दोस्त, क्या करें, हमको कुछ समझ नहीं आ रहा है, आप बताओ क्या करें, तीर की लंबाई कैसे निकाल सकते हैं। तो आप कहोगे सर, सर कितना आसान है, आपको समझ नहीं आ रहा है, कितना आसान है। देखो ये वाली हो गई दूरी पाई आर, पाई आर, और ये हो गया इसका व्यास, ये हो गया व्यास, इसकी लंबाई टू are, इसकी लंबाई पाई आर, इसकी लंबाई कितनी है पाई आर. तो यहां पर देखो एक समकोण त्रिभुज बन गया, समकोण त्रिभुज बन गया जिसका कर्ण, जिसका कर्ण ये तीर है, तीर है। तो पॉइंट पी का विस्थापन हम ऐसे लिख सकते हैं under the root pi r का square plus two r square. बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही। और अगर हम बिंदु क्यू का विस्थापन देखें तो बिंदु क्यू का विस्थापन भी इतना ही होगा, पाई आर का square plus two r square, two r square. देख लो कैसे, अय्यो चिन्ना स्वामी, क्यों भूपेंद्र जोगी, क्या नाम है तुम्हारा? हम्म, हम्म, देखो ये बिंदु क्यू की प्रारंभिक स्थिति और ये अंतिम स्थिति, इस प्रकार से, ठीक है। तो इस तीर की लंबाई भी आप देखेंगे तो ये हो गया two r, this is two r and this is pi r, pi r. तो ये जो तीर की लंबाई है वो इतनी ही आ जाएगी। मुझे उम्मीद है आपको क्लियर होगा ये सवाल। सबसे ज्यादा विस्थापन किसका है? सबसे ज्यादा विस्थापन तो बेटा सबसे ज्यादा विस्थापन आपको वैसे ही दिख रहा है, दिख रहा है। पॉइंट एक्स सबसे पीछे था इस रेस में, पॉइंट एक्स सबसे पीछे था, सबसे पीछे था, और अब पॉइंट एक्स सबसे आगे निकल गया, सबसे आगे निकल गया। बताओ ऐसे क्यों हुआ, बताओ ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ दोस्त क्योंकि उसने ये वाला बैच पढ़ लिया, ये वाला बैच पढ़ लिया। हम्म, हम्म, तो आपको भी ऐसे ही करना है, सब चीजें सीखनी है। अगर आप सबसे पीछे थे भी तो अगर चीजों को ध्यान से पढ़ते जाओगे तो सबसे आगे निकलने का चांस है। जैसे कि पॉइंट एक्स निकला, यहां था, यहां पहुंच गया, तो इसका जो विस्थापन है बेटा वो मैक्सिमम है। और पॉइंट वाई सबसे, सबसे आगे था, सबसे आगे था, लेकिन ये बला के चक्कर में पड़ गया, इसने बलय पे ध्यान नहीं दिया, बला के चक्कर में पड़ गया, तो पॉइंट वाई सबसे पीछे रह गया बेचारा। तो इसका जो विस्थापन है बेटा वो मिनिमम है, न्यूनतम है।
तो I hope आपको सभी सवाल के जवाब मिल गए हैं, पी का, क्यू का, एक्स का, सबका विस्थापन मिल गया है बेटा, और अधिकतम एवं न्यूनतम विस्थापन किस बिंदु के होंगे हमें ये भी पता चल चुका है। आगे बढ़ते हैं दोस्त, आगे बढ़ते हैं। कुछ कुछ सवाल, कुछ कुछ सवाल जल्दी से जल्दी से, come on come on everybody. यदि किसी कण का विस्थापन शून्य हो, किसी कण का विस्थापन हो तो दूरी के बारे में बताना है, दूरी शून्य होगी। हमने कहा विस्थापन शून्य है तो दूरी शून्य हो, ऐसा जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है? क्योंकि मान लीजिए आप यहाँ से चलना स्टार्ट करिए, ये प्रारंभिक बिंदु, आप इधर घूम फिर के गए, गए घूम फिरने गए, यहाँ पर आपने चाय पी, चाय पीने के बाद यहाँ समोसा खाया, समोसा खाने के बाद आप घर लौट आए, तो आपकी प्रारंभिक और अंतिम स्थिति सेम है, तो विस्थापन शून्य। विस्थापन क्या होता है? प्रारंभिक और अंतिम स्थिति में परिवर्तन, जबकि दूरी शून्य नहीं है लल्ला, दूरी शून्य नहीं है, दूरी इस पथ की लंबाई होगी, ठीक है। दूरी शून्य हो सकती है, विस्थापन शून्य है तो दूरी शून्य हो सकती है, ये बिल्कुल सही है, दूरी शून्य हो सकती है, हमेशा ऋणात्मक होगी। अरे पगले, दूरी कभी ऋणात्मक नहीं होती है, शून्य हो भी सकती है और नहीं भी, शून्य हो भी सकती है और नहीं भी। तो सबसे करेक्ट अगर एक ऑप्शन हमें टिक करना है तो अपन ये टिक करेंगे, दूरी शून्य हो भी सकती है नहीं भी। अब आप कहो कि सर दूरी शून्य कब हो सकती है, ठीक है, सकती है तो ये भी सही है बेटा, अगर इसमें लिखा है शून्य हो सकती है तो ये भी सही है, शून्य हो सकती है। कैसे कि आप सो के जगह, ऐसा ही करते हैं बेटा अपन आम जीवन में, अपन सो के जगह सुबह छः बजे, छः बजे, सर्दी बहुत थी, सर्दी बहुत थी, अपन सो के जगह उठ के बैठ गए बेड पर, उस उठ के बैठ, बैठ गए बेड पर कितने बजे, छः, छः ए एम कि आज हम मॉर्निंग वॉक पे जाएंगे। लेकिन, लेकिन सर्दी इतनी थी और नींद इतनी छाई हुई थी ना आंखों पर कि घड़ी में कितने बज गए, घड़ी में बज गए हैं बेटा छः बजकर बीस मिनट, छः बज के बीस मिनट। आप अभी भी यहीं बैठे हो, आप यहीं भी बैठे हो, अपनी जगह से हिले ही नहीं हो। तो इस समय अंतराल जो 20 मिनट का है, आपके द्वारा तय दूरी कितनी, आप बेड से हिले ही नहीं, शून्य है। विस्थापन कितना, शून्य है, ठीक है। तो विस्थापन शून्य है, यहां पर भी है, विस्थापन शून्य है तो दूरी शून्य हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। दूरी शून्य सिर्फ एक ही केस में हो सकती है कि आप अपनी जगह से हिले ना हो, हिले नहीं हो। हाँ, आप सुबह जगे 6 ए एम पर उठ के गए, ब्रश किया, ब्रश करने के बाद वापस बैठ गए, वापस बैठ गए, तो विस्थापन शून्य है लेकिन दूरी शून्य नहीं है। विस्थापन शून्य है, दूरी शून्य नहीं होगी, ठीक है, ऐसा। चलिए बेटा, यदि कोई कण किसी समय अंतराल में गतिमान है तो निम्न में से क्या शून्य हो सकता है, क्या शून्य हो सकता है? तो।
विस्थापन शून्य हो सकता है, शून्य हो सकता है। यदि कोई कण किसी समय अंतराल में गतिमान है तो विस्थापन शून्य हो सकता है, दूरी शून्य नहीं हो सकती। और कण अगर गतिमान है तो चाल शून्य नहीं होगी, क्योंकि कण गतिमान है, कण गतिमान है, कण चल रहा है, कण चल रहा है तो चाल शून्य नहीं होगी, चल रहा है तो चाल शून्य बेटा नहीं हो सकती। विस्थापन शून्य हो सकता है कि चलते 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 वापस यहीं आ गए, ठीक है, ऐसा। चलो वैसे चाल की बात तो हम आगे भी करेंगे। एक सवाल और देख लो, एक कण तीन मीटर उत्तर, फिर पांच मीटर पश्चिम और फिर पांच मीटर तल के लंबवत ऊपर की ओर जाता है, तो तय विस्थापन व तय दूरी ज्ञात कीजिए, तय विस्थापन व तय दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखो कण कैसे चल रहा है, आप इसको ना सदिश के रूप में लिखा करो। जब भी आपको इस टाइप के सवाल मिले, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम हो रहा हो कभी, तरीका तरीका सदिश लिखो बेटा विस्थापन का। दूरी निकालना तो बड़ा आसान है, विस्थापन का सदिश लिखेंगे अपन, विस्थापन सदिश। तो इधर होता है नॉर्थ, इधर होता है साउथ, इधर होता है ईस्ट बोले तो पूर्व, इधर होता है वेस्ट बोले तो पश्चिम, ठीक है। अब तीन मीटर कहाँ जा रही है कण? उत्तर में, उत्तर में तो सदिश लिख लो, सदिश लिखो, क्या लिखोगे? थ्री आई के जे कैप, उत्तर में है ना, ऊपर है, three J cap, three J cap, ये बाई दिशा होती है। फिर पांच मी आ, फिर पांच मीटर पश्चिम में जाता है, पश्चिम किधर है? इधर है, इधर है, तो इधर चला बेटा वो कितना? पांच मीटर, तो पांच मीटर तो परिमाण हो गया। और इस दिशा में चल रहा है तो सदिश लिखने के लिए आप लिख लो इसको plus five minus I cap, minus x में चला, माइनस एक्स में चला। फिर तल के लंबवत ऊपर की ओर, तल के लंबवत ऊपर, ये तल है, ये तल है, ये तल के लंबवत ऊपर इधर जा रहा है, इधर इधर, कितना? पांच, पांच। तो फिर आप क्या लिखोगे? प्लस फाइव, फाइव ऐसा नहीं होता है पगले, फाइव ऐसा होता है, फाइव के कैप, फाइव के कैप बाहर की ओर, बाहर कौन सी दिशा होती है? जेड दिशा होती है, ठीक है। तो विस्थापन सदिश हमको मिल चुका है minus five I cap plus three J cap और प्लस फाइव के कैप। और इसका अगर हम परिमाण निकालें दोस्तों तो फटाफट फटाफट किसी सदिश का परिमाण क्या होता है? तो आई के गुणांक का वर्ग माइनस फाइव का वर्ग प्लस जे के गुणांक का वर्ग बोले तो थ्री का वर्ग प्लस के के गुणांक का वर्ग बोले तो फाइव का वर्ग, ये हो गया। और अगर हम बात करें दूरी की, दूरी की तो दूरी कितनी हो गई बेटा? तीन पाँच पाँच, तीन पाँच पाँच, तो पहले तीन चला फिर पाँच चला, अदिश राशि है, सीधे जोड़ते जाओ, कितनी हो गई? तेरह मीटर, ठीक है। This is दूरी, this is विस्थापन। I hope ये चीज़ आपको क्लियर होगी। तो कभी पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण किया जाए तो आप I cap J cap K cap खेल कर सदिश लिख लो बेटा, सदिश लिख लो, फिर परिमाण ले लो उसका। हम्म, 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 हम्म।
चलिए चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं, अपन आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक सवाल और देख लो बेटा, यहाँ पर ये वाला, एक मक्खी एक चींटी एक विकर्णीय विपरीत शीर्ष पर इस प्रकार जाना चाहती है कि वह न्यूनतम लंबाई के पथ पर चले तो इनके पथों की लंबाइयां होंगी। ठीक है, एक मक्खी है और एक चींटी है, वो एक चींटी एक कण नहीं, एक मक्खी एक चींटी एक घन के, एक घन के विकर्णीय विपरीत शीर्ष पर जाना चाहती है। ठीक है, तो सबसे पहले एक घन बनाते हैं बेटा, ये घन लिखा हुआ है एक घन के, तो सबसे पहले मित्र अपन क्या करेंगे, घन बनाएंगे। अला अपन ने क्या किया बेटा, एक घन बना लिया। ठीक है, ठीक सवाल है। अब देखो एक चींटी है एक मक्खी है, एक चींटी एक मक्खी है। ठीक है, तो देखो मक्खी उड़ सकती है, चींटी चल सकती है, मक्खी उड़ सकती है, चींटी चल सकती है। तो मक्खी की बात करें तो वो यहां से उड़ना शुरू करेगी, उड़ते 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 विकर्णीय विपरीत सिरे पर पहुंच जाएगी। यहां पर कोई यंत्र है जिससे मैं विकर्ण बना पाऊं, ठीक है, लेकिन आप समझ रहे होंगे। ठीक है, ये अपना एक घन है, घन का विकर्णीय विपरीत स्थिति क्या होगी, एक कोना हमने ये वाला लिया, दूसरा कोना ये वाला लिया, एक कोना ये वाला, दूसरा कोना ये वाला, ठीक है, ये वाला। तो मक्खी तो ऐसे उड़ के पहुंच जाएगी, मक्खी हो मच्छर हो कुछ भी हो, उड़ के यहां पर पहुंच जाएगा, उड़ के यहां पर पहुंच जाएगा। ठीक है, तो मक्खी की लंबाई, मक्खी के पथ की लंबाई, मक्खी के पथ की लंबाई, पथ की न्यूनतम लंबाई, न्यूनतम लंबाई, न्यूनतम क्यों बेटा, मक्खी चाहे तो इधर भिन भिनाती रहे, इधर उधर उड़ के फिर यहां पहुंचे, फिर यहां पहुंचे, लेकिन हमसे क्या कहा गया है, न्यूनतम लंबाई ज्ञात करना है। तो न्यूनतम लंबाई कब होगी, जब वो यहां से उड़ के सीधे यहां पहुंच जाए, तो वो हो जाएगी रूट थ्री इंटू इसकी भुजा। मान लीजिए इसकी भुजा की लंबाई कितनी है, ए है। घन का विकर्ण जानते हो ना भैया कितना होता है, घन का विकर्ण होता है रूट थ्री ए। ठीक है, अब अपन बात कर रहे हैं चींटी की।
देखो अब चींटी को यहाँ से ही चलकर यहाँ पहुँचना है, लेकिन चलते चलते चींटी उड़ के नहीं जाएगी, चींटी चलेगी, ऐसे चलेगी चलेगी चलेगी, कहीं इस तरीके से चल रही होगी, इधर चलते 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 इधर ऐसे जाएगी, ठीक है। तो ये किस तरीके के पथ पे जाएगी, मैं अगर आपको बना के बताऊं तो आप यहाँ पर देखना, यहाँ पर देखना, ध्यान से, ध्यान से देखना। देखो ये तो अपना एक तल हो गया स्क्वायर, मैंने ऐसे बना दिया, ऐसे इस तरीके से, ध्यान देना। इस पॉइंट को मैंने बोला ए, तो ये वाला पॉइंट है अपना ए है, ए पॉइंट है, ठीक है। ये हमने नीचे वाला तल बनाया हुआ है और ऊपर वाला तल मैं इधर बना रहा हूं, इधर ध्यान से देखना दोस्तों, ऐसे एक तो ये नीचे वाला तल इधर वाला बनाया बेटा मैंने ये, और फिर इसको सीधे ऐसे कर दिया, इसको कैसे कर दिया बेटा, ऐसे कर दिया सीधे। ये ऐसे था, ऐसे था, देखो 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 देखो, ये मॉड्यूल है, मॉड्यूल केमिस्ट्री का, ये ऐसे था बेटा, ऐसे इस तरीके से, इस तरीके से था। तो चींटी को इस कॉर्नर से इस कॉर्नर पर पहुंचना है, ठीक है। तो समझने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसको ऐसे करके बना रहा हूँ, ऐसे फैला के। तो एक तल इधर, एक तल इधर, दूसरा तल इधर, दूसरा तल इधर, ठीक है। तो देखो मित्रों, अब चींटी कैसे चल जाए, चींटी को कहाँ पहुंचना है, यहाँ पहुंचना है, ठीक है। इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया कुछ बी, बी, चींटी को पहुंचना है इधर, इधर। तो चींटी ऐसे चल चल के जाएगी, तबड़क तबड़क, मैं इससे ज्वाइन कर देता हूँ, इधर ऐसे जाएगी चलते चलते, इस तरीके से ऐसे चलेगी, तबड़क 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 तबड़क, इधर ऐसे चलते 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 वो यहाँ पहुंचेगी। हवा में नहीं उड़ेगी, तल पर ही चलेगी, है ना, तल पर ही चलेगी, ठीक है। कैसे चलेगी, इस तरीके से, इधर से चलना शुरू करे, यहाँ पहुंचना है उसको, तो यहाँ से चली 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 यहाँ पहुंच जाए। तो अब बताओ इसकी भुजा की लंबाई कितनी है, ए। हमें ये पथ चाहिए, हमें ये वाली लंबाई चाहिए मित्रों, तो ये है ए, और बताओ ये कितना है, ये कितना है। तो आप कहोगे sir ji sir ji sir ji ये है A root two, A root two, A root two. तो ये लंबाई कितनी हो गई बेटा, जो पथ ए बी की लंबाई है, ए बी किसका पथ है, चींटी का पथ है, तो चींटी के पथ की लंबाई हो गई है बेटा under the root two A square plus A square, two A square root two है ना, हम्म हम्म नहीं नहीं रूट टू नहीं भाई, रूट टू नहीं होगी लंबाई, तुमने जादू कर दिया भाई, ये टू ए होगी ना लंबाई बेटा, टू ए, टू ए। देखो ये वाली लंबाई, ये भुजा की लंबाई कितनी बेटा ए, और ये वाली भी लंबाई कितनी ए है, तो ये लंबाई कितनी हो गई बेटा टू ए हो गई। तो जब आप यहाँ पुट करोगे इसको तो ये टू ए का स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर, तो ये कितना हो गया बेटा root five A, root five A.
दो का वर्ग चार, चार और एक पाँच, five A square, five A square आएगा रूट के अंदर, तो अंततः रूट फाइव ए आ गया, ठीक है। तो ये मक्खी के पथ की लंबाई हो गई, ये मक्खी के पथ की लंबाई हो गई बेटा, और ये चींटी के पथ की लंबाई हो गई। यस, चींटी यहाँ से चढ़ के यहाँ गई, चींटी यहाँ से चढ़ के यहाँ गई। आपने कहावत तो सुनी होगी, चींटी चढ़ी पहाड़ पर मरने के वास्ते, चींटी चढ़ी पहाड़ पर मरने के वास्ते। और आप स्टूडेंट, हम बच्चे पढ़ाई करते हैं किसके लिए? आईआईटी की सीट के वास्ते। तो बच्चों पढ़ाई करते रहो, करते रहो, आईआईटी की सीट आपको मिल जाएगी। तो आपको पढ़ाई किसके लिए करना है? आईआईटी की सीट के वास्ते। चलिए औसत चाल, कुछ और परिभाषाएं। Come on come on everybody, touch में रहना, टच में रहना, सो मत, अरे पापियों सो रहे हो, सो रहे हो, इधर ध्यान दो। औसत चाल, तो औसत चाल बराबर क्या होता है बेटा? किसी समय अंतराल में तय दूरी बटे समय अंतराल। कोई इसमें एफ एन बट नहीं, सीधी सीधी बात है कि समय अंतराल में तय दूरी बटे समय अंतराल, बटे समय अंतराल, सीधी सीधी बात है, सीधी सीधी बात है, ठीक है। औसत चाल, ठीक है। ताक्षणिक चाल अगर हम लिखें यहां पर ही, ताक्षणिक चाल लिख देता हूं, चलिए, ताक्षणिक चाल। तो ताक्षणिक चाल बेटा क्या होती है? ताक्षणिक चाल को हम कहते हैं, हम्म, बताओ क्या होती है? तो हम कहेंगे ताक्षणिक वेग का परिमाण, ऐसे लिख लो, ताक्षणिक वेग का परिमाण, परिमाण। ताक्षणिक वेग क्या होता है हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ताक्षणिक वेग का परिमाण क्या होता है बेटा? ताक्षणिक चाल के बराबर होता है, ठीक है। लेकिन फिलहाल अपन बात कर रहे हैं औसत चाल की, और औसत चाल पर अपन आधारित प्रश्न भी करेंगे, ठीक है। अब आ जाइए औसत वेग। औसत वेग तो समय अंतराल में तय विस्थापन, ध्यान देना वेग विस्थापन से मिलता है। वेग किससे मिलता है बेटा? विस्थापन से। तो समय अंतराल में तय विस्थापन बटे समय अंतराल, बटे समय अंतराल, ठीक है। क्या होता है बेटा? औसत वेग होता है। और ताक्षणिक वेग अपन क्या लिखते हैं? ताक्षणिक वेग होता है, ताक्षणिक वेग होता है विस्थापन के परिवर्तन की दर, विस्थापन के परिवर्तन की दर, ठीक है। वास्तव में जैसे इसको अपन लिख लेते हैं x final minus x initial, ये विस्थापन हो गया बटे समय अंतराल t final minus t initial. इसको हम ऐसे लिख देते हैं delta x upon delta t, delta x upon delta t, ठीक है। विस्थापन की परिवर्तन की दर कह देते हैं, या इसको अपन ऐसे भी लिखते हैं और, और करके कि भी ताक्षणिक, भी ताक्षणिक बराबर होता है, बराबर होता है भी औसत के, भी औसत के कब? जब समय अंतराल बहुत छोटा हो। समय अंतराल कैसा हो बेटा? बहुत छोटा, ठीक है। तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं, limit डेल्टा टी लिमिट, समय अंतराल कैसा है, बहुत छोटा, ये डेल्टा वी बटे डेल्टा टी, और समय अंतराल बहुत छोटा है तो डेल्टा वी को हम लिख सकते हैं डी वी, ये हो गया डी टी। तो ताक्षणिक वेग डी वी बटे डी टी, डी वी बटे, सॉरी डी वी नहीं, ये क्या लिख दिया मैं तुमने, पापी आदमी, ओ पापी, V average delta x, delta x और यहाँ हो गया डी एक्स, डेल्टा एक्स बटे डेल्टा टी। अब समय अंतराल डेल्टा टी बहुत छोटा है तो डेल्टा टी को हम लिख सकते हैं डी टी, तो डी एक्स बटे डी टी, और इसको आप क्या कहते हैं, विस्थापन में परिवर्तन की दर। गणित में इसको क्या पढ़ते हो, rate of change of x with respect to time, बोले तो विस्थापन के परिवर्तन की दर समय के सापेक्ष, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखना, बड़ी बेसिक चीजें हैं, ठीक है। अब देखो, एक व्यक्ति अपनी यात्रा के दौरान डी वन दूरी चाल वी वन चाल से चलता है तथा डी टू दूरी वी टू चाल से चलता है, तो इस यात्रा के दौरान व्यक्ति की औसत चाल क्या होगी, ठीक है, औसत चाल क्या होगी। देखो फोटो बना के बता दूं तो इस टाइप के बहुत सारे सवाल होते हैं, बहुत सारे सवाल होते हैं। अपन ने क्लास में डिटेल में डिस्कशन किया था सारी चीज़ों का। तो एक व्यक्ति यहाँ से चलना स्टार्ट करता है, इनिशियल पॉइंट, ये फाइनल पॉइंट है, फाइनल पॉइंट है, ठीक है। चलिए इस पॉइंट का हम नाम दे देते हैं कुछ ए और इसका नाम दे देते हैं बी। तो वो ए से चलते चलते सी तक जाता है, सी तक, तो ए से सी के बीच की दूरी है कोलवरी कोलवरी डी वन, और सी से बी के बीच की दूरी कितनी है, डी टू, कितनी है, डी टू। तो वो इस दूरी को ए से लेके बी तक की दूरी को दो भागों में बांटता है, एक डी वन दूसरा डी टू, और जब डी वन दूरी तय करता है तो इस यात्रा के दौरान अपनी यात्रा के डी वन दूरी, डी वन दूरी वी वन चाल से चलता है, तो यहाँ चाल कितना है वी वन, और फिर जो डी टू दूरी है इधर, इधर की चाल कितनी है बेटा वी टू है, वी टू है। अब हमें ज्ञात करना है औसत चाल। ओ भैया हमको क्या ज्ञात करना है, औसत चाल। तो औसत चाल बराबर क्या होती है, तो सर औसत चाल भी औसत चाल, औसत चाल, तो औसत चाल बराबर अपन लिखते हैं कुल दूरी समय अंतराल में कुल दूरी बटे समय अंतराल, समय अंतराल, समय अंतराल। तो कैसे लिखोगे कुल दूरी को, सर यहां से यहां तक की दूरी डी वन, यहां से यहां तक की दूरी डी टू, तो D one plus D two, D one plus D two कुल दूरी हो गई। समय कैसे लिखोगे, तो हम कहेंगे यहां से देखो कुल समय हम डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं, कुल समय हम डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं। समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है बेटा दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल अपन लिख लेते हैं। तो यहां से ए से लेके सी तक की हमें दूरी पता है, चाल पता है, यहां चाल बदल रही है, बदल रही है, लेकिन हम ए से सी तक का तो समय लिख सकते हैं ना, तो समय ए से सी तक का प्लस समय सी से बी तक का। ए से बी जाने में कुल कितना समय लगा, तो समय ए से सी जाने में प्लस समय सी से सी से बी जाने में। तो देखो बेटा D one plus D two, D one plus D two, अब टी ए सी, ए से सी तक का समय कितना हुआ, तो ए से सी की दूरी कितनी है डी वन, चाल कितनी है we one, समय सी से लेके बी तक कितना, तो सी से लेके बी तक की दूरी कितनी है we to, दूरी we to नहीं है भैया, दूरी है डी टू, चाल कितनी है we to. तो आप इसको ऐसे लिख लेंगे D one upon V one plus D two upon V two, D two upon V two, इस प्रकार से, तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखो और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं। अब देखो सवाल, सवाल निष्कर्ष, निष्कर्ष, ठीक है। देखो व्यक्ति इस प्रकार से गति करता है, व्यक्ति इस प्रकार से गति करता है कि यदि दो बिंदुओं के बीच की दूरी n बराबर बराबर भागों में बांट दी जाए और हर भाग की चाल क्रमशः v1, v2, v3 है तो औसत चाल होगी, औसत चाल होगी। सिचुएशन समझ लो, रिजल्ट आपको याद रखना है। ईयर लॉन्ग बैच में इसका प्रूफ भी बताया था बेटा, पूरा लिख के प्रूफ बताया था, लेकिन फिलहाल आप स्थिति समझ लो, स्थिति समझ लो, ए इनिशियल पॉइंट और ए फाइनल पॉइंट, रिजल्ट आपको याद रखना। अब इनके बीच की दूरी को हम बराबर बराबर भागों में बांट देते हैं, टुकड़े कर देते हैं। किसके? दूरी के, दूरी के टुकड़े कर रहे हैं। तो ये ए यहां से यहां तक की जो दूरी है इसको हमने बहुत सारे बराबर बराबर भागों में बांट दिया, बराबर बराबर भागों में। ध्यान देना, दूरी को बराबर बराबर भागों में बांट रहे हैं, दूरी को हमने बराबर बराबर भागों में बांट दिया, ठीक है। अंडरलाइन करना इसको कि दूरी को n बराबर भागों में बांटा जाए, ठीक है। तो इधर की भी दूरी हमने कही d, तो ए भी दूरी d, ए भी d, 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 सभी डी डी हैं, सभी डी डी हैं, ठीक है। और पहली डी दूरी की चाल कितनी है we one, अगले डी दूरी में चाल कितनी है we to, अगले डी दूरी में चाल कितनी है we three, अगले डी दूरी में चाल कितनी है V four, V four and so on. ये आखिरी वाले भाग में चाल कितनी है वी एन। तो इस यात्रा के दौरान आई से लेके एफ तक पहुंचने के दौरान इसकी जो औसत चाल होगी, औसत चाल, उसका सूत्र होगा one upon V average is equal to one by N into one by V one plus one by V two plus one by V three plus one by V four, one by V four, ठीक है। ये औसत चाल है, ठीक है। अगर मैं कहूं कि चलो एग्जाम्पल में दूरी को, दूरी बोले तो डिस्टेंस, डिस्टेंस को तीन बराबर भागों में बांटा गया है, तीन बराबर भागों में बांटा गया है, में बांटा गया है, तीन बराबर भागों में बांटा गया है। और हर एक भाग की चाल कितना है, पहले भाग की we one, दूसरे भाग की we to, तीसरे भाग की we three है। तो हम वन अपॉन वी एवरेज, इस यात्रा की औसत चाल कैसे लिखेंगे, one upon V average equal to one upon three. N भागों में बांटा था तो इधर कितना आया था एन, अभी कितने भागों में बांटा है, तीन भागों में, तो one upon three into one by V one plus one by V two plus one by V three, ठीक है। तो रिजल्ट याद रहेगा तो एग्जाम में टाइम बचेगा, टाइम बचेगा। रिजल्ट क्या होता है वो भी बता दिया और अप्लाई करके भी बता दिया कि रिजल्ट का उपयोग कैसे करते हैं। अब देखो सवाल ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, कंफ्यूजन हो जाता है, गलत कर देते हैं, गलत सूत्र लगा देते हैं। अब कहा जाता है यदि दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी में लगने वाले कुल समय को, कुल समय को एन बराबर भागों में बांटा, यहां समय अंडरलाइन करना, वहां दूरी को बांट रहे थे, तो हर एक भाग की औसत चाल, हर एक भाग की औसत चाल कितनी हो जाएगी बेटा, V average equal to V one plus V two plus V three and so on, ठीक है, अपॉन एन। समझ लो इसमें क्या किया है, क्या किया है, आओ आओ, come on come on everybody, come on everybody. हमने कहा ए प्रारंभिक बिंदु ए, अंतिम बिंदु बी, बांट दो, बांट दो इनको, किसको बांट रहे हैं, समय को, समय को, समय को बराबर बराबर भागों में बांट रहा है, ठीक है, बहुत सारे भा-, बराबर भागों में। तो हमने कहा इधर से इधर तक का समय टी, इसमें भी जो समय लग रहा है वो भी टी है, ये वाला समय भी टी है। समय को अपन ने बराबर बराबर भागों में बांट लिया, और समय को अगर बराबर बराबर भागों में बांटा है, दूरी को नहीं बांट रहे हैं, समय को, कि यहाँ से ए से लेके बी तक जितना भी समय लग रहा है उसको अपन ने बराबर बराबर भागों में बांट लिया, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, छः घंटे लग रहे हैं, छः घंटे लग रहे हैं, तो हमने आधे आधे घंटे के, आधे आधे घंटे के बारह भाग कर लिए, ठीक है, ऐसा। तो अभी जो औसत चाल हो जाती है, ठीक है, पहले टी समय की चाल we one, अगले टी समय की चाल we to, अगले टी समय की चाल we three, अगले टी समय की चाल we four. तो जो औसत चाल हो जाएगी बेटा, औसत चाल ये रही, V average is equal to V one plus V two plus V three plus V four upon N. कितने भागों में बांटा है, एन भागों में। उदाहरण के तौर पर आप ऐसे देख सकते हैं इसको कि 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 यहाँ से हम ए से जा रहे ले हैं बी, ए से जा रहे ले हैं बी, और यहाँ जितना भी समय लग रहा है उसको हमने तीन बराबर भागों में बांट दिया, एक दो तीन, ठीक है। मान लीजिए ये वाला समय हमने कहा ये समय छः घंटे का है, तो ये वाला समय भी कितने का है, छः घंटे का, छः घंटे का, यस।
ये वाला भी समय कितने का है, छः घंटे का है, ठीक है। पहले में चाल we one, दूसरे में चाल बेटा we to, तीसरे में चाल बेटा we three, तो वी एवरेज का मान होएगा V one plus V two plus V three divided by three, ऐसे, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को बेटा याद रखें। हम्म, चलिए अब अपन बात कर लेते हैं त्वरण की, औसत त्वरण। तो औसत त्वरण क्या होता है? किसी समय अंतराल में वेग में परिवर्तन, किसी समय अंतराल में वेग में परिवर्तन, जिसको हम ऐसे लिख सकते हैं V final minus V initial. बेटा सवाल कैसा भी हो, परिभाषा अगर आप सही लगाते हैं, परिभाषा का उपयोग करते हैं तो सवाल गलत नहीं होता है। ये नियम है बेटा प्रकृति का। तो इसको अपन लिख सकते हैं delta V vector upon delta T, delta V vector upon delta T. ये औसत त्वरण हो गया। और अगर हमें ए ताक्षणिक, किसी क्षण पर, किसी पर्टिकुलर टाइम पर त्वरण निकालना है, जिसे हम कहते हैं ए ताक्षणिक, ताक्षणिक त्वरण, तो वो होता है D V upon D T, वेग के परिवर्तन की दर, वेग के परिवर्तन की दर, ये ताक्षणिक त्वरण है। त्वरण किसी क्षण पर त्वरण, किसी क्षण पर त्वरण, ठीक है। इसका मतलब हो गया किसी दिए गए क्षण पर त्वरण। देखो जब भी कभी बात की जाएगी औसत की तो आपको समय अंतराल दिया जाएगा कि दो, मतलब टी बराबर दो सेकंड से टी, टी बराबर दस सेकंड, तो ये समय अंतराल हो गया। और जब बात की जाएगी ताक्षणिक की तो कोई निश्चित समय, निश्चित समय दिया जाएगा बेटा, पर्टिकुलर टाइम, ठीक है, ऐसा। तो आइए एक सवाल करते हैं। एक कण नियत चाल से, बेटा चाल नियत है, नियत चाल पांच मीटर प्रति सेकंड से उत्तर दिशा में चल रहा है। दस सेकंड के बाद यह कण पांच मीटर प्रति सेकंड से ही पश्चिम दिशा में गति करने लगता है, तो औसत त्वरण ज्ञात कीजिए, औसत त्वरण ज्ञात कीजिए। तो मैंने कहा जब भी पूरा पश्चिम होना इस दुनिया में तो आप भी दिशा दिशा खेलो। दिशा आपको पता है, this is north, this is south, this is east and this is west, this is west. अब देखो बेटा फटाफट कहाँ जा रहा है कण, कहाँ जा रहा है, उत्तर दिशा में पाँच मीटर पर सेकंड से जा रहा था, इधर जा रहा था फाइव मीटर पर सेकंड से। फिर क्या किया इसने, दस सेकंड के बाद पश्चिम दिशा में मुड़ गया, ये पगला इधर मुड़ गया, इधर मुड़ गया, कहाँ मुड़ गया, इधर, ठीक है। तो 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 दिल, और चाल इसकी पाँच मीटर पर सेकंड ही है, चाल कितनी है बेटा, पाँच मीटर पर सेकंड। तो देखो त्वरण औसत क्या लिखते हैं, वेग में परिवर्तन जिसे आप ऐसे लिख सकते हैं V final minus V initial बटे समय अंतराल डेल्टा टी। तो we final, ये फाइनल वेग है, फाइनल इधर, तो वेग कितना है? फाइव माइनस आई कैप, ये अंतिम वेग है बेटा, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। तो प्रारंभिक वेग कहाँ था? ऊपर, परिमाण कितना था? पाँच, तो five J cap, five J cap बटे समय अंतराल कितना है? दस, समय अंतराल कितना है? दस। तो अंततः ए एवरेज वेक्टर कितना मिलेगा? औसत त्वरण सदिश, औसत त्वरण सदिश आपको मिलेगा, कितना मिलेगा? तो minus I upon two minus J upon two, I cap लिख लो, minus J cap upon two. दिशा आपसे पूछी जाए कि दिशा क्या होगी, तो दिशा बेटा यहीं से देखना, आई में नेगेटिव, जे में भी नेगेटिव, आई में नेगेटिव, जे में भी नेगेटिव, तो आई में नेगेटिव इधर हुआ, जे में नेगेटिव इधर हुआ, छोटा बना लो, आई में नेगेटिव तो इधर, जे में नेगेटिव तो इधर, ठीक है। तो ये वाली दिशा कौन सी होती है? वेस्ट होती है, और ये वाली दिशा होती है साउथ। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? साउथ वेस्ट, बोले तो पश्चिम दक्षिण। त्वरण की दो दिशा होगी, औसत त्वरण की दिशा वो होगी पश्चिम दक्षिण, दक्षिण, पश्चिम दक्षिण, ठीक है। ऐसे आई ऋणात्मक इधर होता है, जे ऋणात्मक इधर, तो माइनस एक्स अक्ष माइनस वाई अक्ष, परिणामी इनके बीच में आएगा। तो कई बार लोग गड़बड़ करते हैं कि सर पहले इधर जा रहा था, इधर जा रहा था, फिर इधर जा रहा है, तो परिणामी इधर आना चाहिए, इधर। हमने कहा नहीं, ऐसे नहीं देखना, गलत कर दोगे, गलत कर दोगे। सदिश लिखो और उसके बाद आप देखो एक्स में ऋणात्मक, वाई में भी ऋणात्मक, फिर दिशा निकालो, तब दिशा सही आएगी, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा बेटा। हम्म, चलिए, दर्शाए चित्र में एक कण बिंदु ए से बिंदु बी जाता है, ये आईआईटी में पूछा गया सवाल है। ये वाला बिंदु हो गया ए और ये वाला हो गया बिंदु बी, तो औसत वेग के परिमाण कितना हो गया? ठीक है, तो ये यहाँ से औसत वेग का परिमाण निकालना है। किसका परिमाण निकालना है? औसत वेग, औसत वेग, ठीक है। तो औसत वेग वी एवरेज, वी एवरेज बराबर क्या होता है? समय अंतराल में तय किया गया विस्थापन बटे समय अंतराल बटे समय अंतराल। तो समय अंतराल में तय विस्थापन कितना हो गया? ए से गया बी, ए से गया बी, विस्थापन कितना हुआ? टू आर. विस्थापन देखो, ये प्रारंभिक स्थिति और ये अंतिम स्थिति, विस्थापन सदिश ये रहा टू आर, टू आर. समय कितना लगेगा? समय कितना लगेगा? समय कहां से कहां तक? ए से लेके बी तक का समय, ए से लेके बी तक का समय। अच्छा, ये बात भी दी हुई है कि एक कण यहां से यहां चलता है, इसका वेग, इसकी चाल भी है और चाल नियत है, नियत चाल, ठीक है। दर्शाए चित्र में एक कण बिंदु ए से बिंदु बी जाता है नियत चाल से, ऐसे लिख लो, नियत चाल भी से, ये भी आपको सवाल में दिया गया था, नियत चाल भी से। तो आपको क्या ज्ञात करना है, औसत वेग, औसत वेग। तो विस्थापन अपन ने लिख लिया टू are. अब ए से लेके बी तक का समय बताओ, कोई कमेंट में लिख के बताओ जल्दी से, समय बताओ कितना होगा ए से बी तक का समय। लेट हो रहे हैं, जल्दी करो जल्दी। तो आप कहोगे सर ए से बी की दूरी समय बराबर कितना होता है, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। यहाँ पर नियत चाल है ना, नियत चाल में लगता है रिजल्ट, नियत चाल। तो दूरी कितनी है भैया, दूरी पाई आर है, दूरी पाई आर है, चाल कितनी है भी है, तो ये हो गया pi R upon V, R से आर कर दो बेटा बेकार, और ये हो गया two V upon pi, two V upon pi, ये आंसर हो गया। दिस इज द औसत त्वरण। दूरी कितनी हुई, कण ऐसे घूम रहा है, कण कैसे घूम रहा है, इस प्रकार से। चलिए तो टू वी अपॉन पाई। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से गलत कथन चुनिए, निम्न में से गलत कथन चुनिए। किसी वस्तु आवेग नहीं, किसी वस्तु का वेग, किसी वस्तु का वेग। हा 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 हा, कि दिल परदेसी हो गया, ओढ़नी ओढ़ के नाचूं। किसी वस्तु का वेग शून्य हो तो उसके पास त्वरण होगा। वेग शून्य है, त्वरण होगा क्या उसके पास? तो बेटा ये ट्राई करना, ये आपका होमवर्क है, कोशिश करना, ठीक है। आंसर मैं बता देता हूँ। किसी वस्तु का वेग शून्य हो, शून्य हो तो उसके पास त्वरण होगा, ये स्टेटमेंट सही है। किसी वस्तु का वेग शून्य हो तो उसके पास त्वरण हो सकता है। जैसे किसी वस्तु को जब हम ऊपर फेंकते हैं तो वस्तु ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, नीचे आई, नीचे आई, नीचे आई, और वस्तु जब हाईएस्ट पॉइंट पर होती है, यहाँ पर होती है, तो इस जगह बेटा वस्तु का वेग शून्य होता है, बट त्वरण शून्य नहीं होता, त्वरण जी होता है नीचे की ओर। तो यहाँ वेग शून्य है लेकिन त्वरण है, त्वरण है। वस्तु का वेग नियत हो तो उसकी चाल बदल सकती है, नहीं, नहीं बेटा, ये बात गलत है, ठीक है। वेग सदिश राशि होती है, वेग कैसी राशि होती है, सदिश। तो वेग होती है परिमाण गुणा दिशा, परिमाण इंटू दिशा। तो ध्यान दो, ये दोनों ही नियत हैं। परिमाण वेग नियत है मतलब, वेग नियत है मतलब दिशा नियत, दिशा नियत और परिमाण भी नियत, परिमाण भी नियत। और वेग के परिमाण को ही हम क्या कहते हैं, चाल। अरे परिमाण नियत, नियत। तो वेग का जो परिमाण होता है यही क्या कहलाता है बेटा, तात्क्षणिक चाल। ठीक है, तो वेग नियत है मतलब ना परिमाण बदल रहा है ना दिशा बदल रही, तो चाल भी नियत होगी। वस्तु की चाल नियत हो तो वेग बदल सकता है, बिल्कुल सही बात है। वस्तु की अगर चाल नियत है तो वेग बदल सकता है दिशा बदलने के कारण, जैसा कि एक समान वृत्तीय गति में होता है। एक समान वृत्तीय गति में बेटा वस्तु की दिशा नियत रहती है नहीं, एक समान वृत्तीय गति में वस्तु की चाल नियत, चाल नियत लेकिन दिशा लगातार बदलती रहती है, तो वेग बदल जाता है। तो स्टेटमेंट सही है, ये वाला भी स्टेटमेंट सही था। नियत त्वरण के दौरान वस्तु के वेग की दिशा बदल सकती है, नियत त्वरण के दौरान वस्तु के वेग की दिशा बिल्कुल बदल सकती है। यही एग्जाम्पल ले लो, किसी वस्तु को हम ऊपर फेंकते हैं तो त्वरण नियत होता है, त्वरण का मान कितना होता है 9.8, दिशा नीचे, दिशा नीचे, त्वरण नियत होता है लेकिन दिशा बदल जाती है। देखो वस्तु पहले कहाँ गई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, और फिर वस्तु नीचे आने लगती है, वस्तु नीचे आने लगती है, दिशा बदल जाती है बेटा। ठीक है, तो रिवाइज कराते करते चलो बेटा। अब गति के समीकरण, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है बेटा। गति के समीकरण ये कब मान्य है, जब त्वरण नियत हो, नियत त्वरण से गति हो रही है तब अपन इसका उपयोग करते हैं। तो पहला समीकरण v बराबर u प्लस ए टी, दूसरा समीकरण s is equal to U T plus half A T square, तीसरा समीकरण v square equal to U square plus two S. ये सबको पता है, याद रखना इसको। गति के समीकरण अपन कब उपयोग कर सकते हैं, जब त्वरण नियत हो, त्वरण नियत हो। ठीक है, अच्छा, अब एनवे सेकंड में तय की गई दूरी, एनवे सेकंड में तय की गई दूरी, तो बेटा एनवे सेकंड में तय की गई दूरी का सूत्र आपको याद रखना है। एस एनथ, एनवे सेकंड में तय की गई दूरी U plus A by two into two N minus one होता है, याद रखना। यू प्रारंभिक वेग है, अच्छा इसमें भी मैंने नहीं लिखा कि कौन सी चीज़ क्या है, तो बेटा यू प्रारंभिक वेग मैं बता देता हूँ, यू प्रारंभिक वेग है, ए त्वरण है, वी अंतिम वेग होता है, एस विस्थापन है, टी क्या है, टी क्या है, टी समय है भैया, ठीक है समय। चलिए तो अब इनके एप्लीकेशन अपन देखेंगे। ठीक है, या ध्यान ये देना है कि गति के समीकरण तभी मान्य है जब त्वरण नियत हो। तो इसके एप्लीकेशन अपन बहुत सारे देखेंगे, अभी सवाल करेंगे, सवाल करेंगे। ठीक है, चलो एक सवाल कर लो। यदि वस्तु की प्रारंभिक चाल 10 मीटर पर सेकंड है, वस्तु का त्वरण इतना है, तो वस्तु द्वारा सातवें व नौवें सेकंड में तय की गई दूरी का अनुपात होगा। तो एस एनथ एनवे सेकंड में तय की गई दूरी का सूत्र कितना होता है, A by two, A by two into two N minus one. तो एस सेवंथ सातवें सेकंड में तय की गई दूरी, यू का मान 10, ए का मान कितना है 4, ए का मान कितना है बेटा चार बटे दो, और टू समय कितना है सात माइनस वन, और हम एस नाइन्थ निकाल लें बेटा, तो एस नाइन्थ कितना होगा, नौवें सेकंड में तय की गई दूरी। तो प्रारंभिक चाल 10 है, त्वरण कितना है 4, तो चार बटे दो, टू एन की जगह नाइन पुट करें माइनस वन।
हो, यही मान दिए गए हैं, कोई गड़बड़ तो नहीं अमित? सेवन नाइन, यस सेवन है नाइन है, इसको भाग दे देना, अनुपात मिल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। गुणा भाग करना आपको आता है, इनफैक्ट गुणा भाग करना मैंने आपसे ही सीखा था, ठीक है। अच्छा देखो, इस प्रकार के भी सवाल होते हैं, बहुत सवाल होते हैं इस प्रकार के, तो एक रिजल्ट बता रहा हूँ, याद रखना, है ना। क्लास में तो मैंने पूरा डेरिवेशन करवाया था कि एक कार है जिसकी प्रारंभिक चाल you metre पर सेकंड है, को ब्रेक लगाकर एक्स दूरी चलने के बाद रोका जा सकता है। यदि इस कार के प्रारंभिक वेग को एन गुना कर दिया जाए तो कार कितनी दूरी चल के रुकेगी, ठीक है। तो देखो पहले वेग कितना है यू, कितना दूरी चली, ब्रेक लगा रहे हैं ना भैया, तो ये एक्स दूरी चल के रुक गई, रुक गई, ठीक है। बाद में इसकी चाल हमने कितनी कर दी, एन गुना, एन इंटू you कर दी, तो ये चलेगी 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 चलेगी, यहाँ पर जाके रुक गई, रुक गई। तो अब आप बताओ ये वाली दूरी कितने गुना हो गई, इसको हमने एक्स डैश कह दिया, क्या कह दिया बेटा, एक्स डैश, ठीक है, एक्स डैश कह दिया, ठीक है। तो आप याद रखना बेटा कि जो दूरी है, दूरी है वो एन स्क्वायर गुना हो जाती है, तो एन एक्स डैश नई दूरी बराबर हो जाएगी एन स्क्वायर टाइम्स पुरानी वाली दूरी एक्स के, पुरानी वाली दूरी एक्स के, ठीक है, N square into x times, N square into x time. ये डायरेक्ट टेक्निक याद रखना है, डायरेक्ट ट्रिक, ठीक है। अगर हमने वेग को दो गुना कर दिया तो दूरी चार गुना हो जाएगी, दूरी कितना हो गई, चार गुना, ठीक है। वेग को हमने तीन गुना कर दिया कि पहले वेग था यू, बाद में हमने वेग कितना कर दिया, थ्री you, three you, तो देखो क्या हो जाएगा, पहले वेग का वेग था यू, अब अपन ने वेग को कितना गुना कर दिया, तीन गुना कर दिया, तीन गुना, तो अब नई दूरी एक्स डैश हो जाएगी थ्री स्क्वायर इंटू पुरानी वाली दूरी, मतलब पहले का नौ गुना, पहले का नौ गुना। ऑल दो समीकरण बना के तो आप निकाल ही सकते हैं, समीकरण बना के आप निकाल ही सकते हैं। समीकरण कैसे बनाओगे, चलो मैं हल करना भी बता देता हूँ। पहले यहाँ से यहाँ समीकरण लगाएं, तो u का मान ये है, ठीक है, आ, अंतिम वेग कितना हो गया, जीरो हो गया। हम ब्रेक लगा रहे हैं, ब्रेक, तो बताओ मंदन मिलेगा त्वरण, तो हमने कहा मंदन मिलेगा, तो मंदन इस दिशा में है कितना, ए, ठीक है। अब वही कार है यहाँ पर भी, यहाँ पर भी वही कार है, हम उसी कार में ब्रेक लगा रहे हैं तो कार वही मंदन देगी ए। तो पहले केस के लिए मैं समीकरण लिखूं, तीसरा वाला समीकरण, v square is equal to U square plus two A S, समझ रहे हो, तो v का मान कितना, zero square, U square plus two, ये मंदन है तो इसको माइनस ए लिख लो इंटू एक्स, इसको हमने कहा समीकरण नंबर एक। दूसरे में प्रारंभिक वेग कितना, एन यू, अंतिम वेग v बराबर जीरो, तो दूसरे केस के लिए अपन समीकरण लिखें तो जीरो का square is equal to N into U का होल स्क्वायर प्लस टू, त्वरण कितना है माइनस ए इंटू दूरी कितनी है एक्स डैश, इसको हमने कहा समीकरण नंबर दो। समीकरण एक और दो को हल करो, ठीक है, आपको मान मिल जाएगा एक्स डैश का। ठीक है, ए को गायब कर देना, समीकरण एक ब दो से ए को आप एलिमिनेट करोगे, you cut जाएगा, you cut जाएगा, एक्स डैश का मान मिल जाएगा आपको, x dash is equal to N square into x. ठीक है बेटा, ऐसा। ठीक है, चलिए। और क्या, अच्छा इस टाइप के सवाल, इस टाइप के सवाल इंपॉर्टेंट टाइप के सवाल होते हैं ये भी। जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, come on everybody, come on come on come on, late हो रहे हैं, घर जाना है। एक कार कुछ समय के लिए विरामावस्था से अल्फा की नियत नियत दर से त्वरित होती है, उसके बाद यह बीटा की नियत दर से मंदित होती है और विरामावस्था में आ जाती है। कुल व्यतीत समय टी है तो कार द्वारा प्राप्त अधिकतम वेग कितना होगा। देखो बेटा ये इंपॉर्टेंट टाइप का सवाल है, IT में दो तीन बार पूछा गया है। सवाल क्या है समझिए, समझिए, मिलजुल के समझेंगे अपन। कार चलना शुरू की, कहाँ से चली, यहाँ से, पॉइंट ए से, कहाँ जाना है, पॉइंट बी जाना है, पॉइंट बी जाना है। तो पॉइंट यहाँ कोई पॉइंट सी आया बीच में, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का समय मैंने मान लिया है कितना है, टी वन समय है, टी वन समय। तो यहाँ पर बेटा जो त्वरण है, त्वरण वो कितना है, अल्फा है। ठीक है, तो हमने ए बराबर ले लिया अल्फा, त्वरण है बेटा तो इस दिशा में होगा। फिर सी से जब बी जाती है कार, सी से बी जाती तो मंदन है, मंदन मतलब त्वरण इस दिशा में हुआ, ठीक है, इस दिशा में, ए बराबर बीटा, ए बराबर बीटा, बेसिकली ये मंदन है। वेग के विपरीत त्वरण को हम मंदन कहते हैं, वेग के विपरीत दिशा में जो त्वरण होता है उसको अपन क्या कहते हैं, मंदन कहते हैं। ठीक है, ऐसा। तो चलिए ये यहां से चलना शुरू की तो समझना, समझना, चले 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 चले, अभी त्वरण है। आप सोचो मोटरसाइकिल चला रहे हो, मोटरसाइकिल चला रहे हो, ठीक है, मोटरसाइकिल चल रही है, ठीक है, मोटरसाइकिल जब चलना शुरू करती है तो प्रारंभिक वेग कितना, जीरो, आपने एक्सीलेटर खींचा, एक्सीलेटर खींचा और खींचे जा रहे हो, खींचे जा रहे हो, खींचे जा रहे हो, तो जब तक जब तक आप एक्सीलेटर खींच रहे हो तब तक बेटा वेग बढ़ रहा होगा। तो वेग बढ़ा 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 बढ़ा, इस पॉइंट पर पहुंच के आपने ब्रेक लगाए, कुछ आ गया होगा सामने, मोटरसाइकिल चला रहे हो आप, चला रहे हो, बूम बूम, एक्सीलेटर खींचे पड़े हो, खींचे पड़े हो, खींचे पड़े हो, वेग बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, सामने मान लीजिए कुछ आ गया, जानवर आ गया कोई, आपने ब्रेक लगाए, ब्रेक लगाए तो चाल आप कम होगी, तो आपने पॉइंट सी पर ब्रेक लगाया है तो पॉइंट सी के आगे चाल कम होना स्टार्ट हो जाएगी। तो पॉइंट सी पर जो चाल होगी वो मैक्सिमम होगी, हमने we not मान लिया, हमें यही ज्ञात करना है, चाल we not होगी और मैक्सिमम होगी। ठीक है, फिर यहाँ से ब्रेक लगाए तो ये चलते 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 टी टू समय में ये रुक गई, टी टू समय में रुक गई। तो हमें दो पार्ट में मोशन पढ़ना है, ए से सी, फिर सी से बी, सी से बी। तो हम गति का पहला समीकरण उपयोग करते हैं, v equal to U plus A T. तो देखो यहाँ पर अंतिम वेग कितना है, we not, प्रारंभिक वेग कितना है, जीरो, प्रारंभिक वेग जीरो, अंतिम वेग we not, त्वरण कितना है अल्फा, समय कितना लग रहा है टी वन।
समय टी वन। अब पहला समीकरण यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का पहला समीकरण, तो पहला समीकरण अपन क्या लिखेंगे, हम्म, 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 वही v equal to U plus A T. तो यहाँ पर जाके रेस्ट में आ गई, ठीक है, अंततः विराम अवस्था में आ गई, तो यहाँ पर रेस्ट में आ गई, तो अंतिम वेग जीरो, प्रारंभिक वेग we not plus we बराबर u plus A T. A की जगह मंदन कितना है, बीटा, तो त्वरण कितना लिखोगे बेटा, माइनस बीटा, मंदन है ना बेटा, ऋणात्मक त्वरण ऐसे, इंटू समय कितना टी टू, समय कितना टी टू। तो हमें एक समीकरण मिला यहाँ से टी वन बराबर मिला है, चलो हम ये आगे लिख लेंगे, यहाँ यहीं लिख देता हूँ। टी वन का मान कितना मिल गया, वी नॉट अपॉन अल्फा, और यहाँ से हमें टी टू का मान मिल गया बेटा, T two is equal to V naught upon beta, V naught upon beta, ठीक है। हमें we not निकालना है। अच्छा, वैसे इस सवाल में कुल दूरी नहीं पूछी गई है, यहाँ से यहाँ तक पूछी नहीं गई है, लेकिन अगर आपसे दूरी पूछी जाती, पूछी जाती तो आप कैसे ज्ञात कर लेते? देखो देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी अपन एस वन कह देते हैं, चलो एस ए से लेके सी तक, तो प्रारंभिक वेग कितना जीरो, समय कितना T one plus half, A की जगह alpha into T one square. यहाँ से यहाँ तक की दूरी कैसे लिखोगे, तो एस कहाँ से कहाँ तक, सी से बी तक की, सी से बी तक की। तो प्रारंभिक वेग कितना है, प्रारंभिक बिंदु ए है, अंतिम बिंदु ए है, तो प्रारंभिक वेग we not, समय कितना T two plus half, A की जगह बेटा minus beta into T two square, T two square. अब दूरी यहाँ से निकाल सकते थे, ठीक है। अब हमें ये तो साइड, साइड का काम है, इस सवाल में नहीं पूछा गया है, ये चीज़ें हमें इस सवाल में बेटा नहीं पूछी गई हैं। इस सवाल में हमसे पूछा गया है क्या, अधिकतम वेग, तो we not का मान पूछा गया है। तो देखो हमें एक जानकारी और दी गई है बेटा यहाँ पर कि कुल समय, यदि कुल व्यतीत समय टी है तो यहाँ से यहाँ तक का कुल समय आपको कितना दिया है टी, तो हम टी को ऐसे लिख सकते हैं T is equal to T one plus T two. Sir बिल्कुल लिख सकते हैं। इस समीकरण को हम आगे उपयोग कर लेते हैं, आ जाइए कि T one plus T two is equal to T, T one का मान V naught upon alpha, T two का मान V naught upon beta is equal to T. यहाँ से we not common आ गया, एलसीएम ले लो, इधर अल्फा बीटा आ गया, इसको हल करो तो बीटा प्लस अल्फा आ गया बेटा यहाँ पर, यही हो बराबर टी, तो we not का मान कितना हो गया alpha beta upon alpha plus beta into T, into T, ये मान आ गया अधिकतम में। और इसी प्रकार से बेटा आप we not का मान यहाँ पर रख दोगे, टी वन टी टू का मान रख दो। अब देखो we not का मान मिल गया, कुल दूरी ज्ञात करनी तो इनको जोड़ोगे, टी वन का मान हमारे पास है, टी टू का मान हमारे पास है, कहाँ है, ये रहा, ये रहा we not के पदों में, ये रहा, ठीक है। और we not का भी मान मिल गया, तो T one T two V naught सब का मान रख दोगे तो कुल दूरी भी मिल जाएगी, अगर सवाल में पूछी जाए तो।
चलिए बच्चों अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए बच्चों अपन आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए अपन बात करेंगे नियत त्वरण से ही गति है लेकिन गुरुत्व के अधीन गति, गुरुत्व के अधीन गति। तो बेटा ध्यान देना कि एक्स डायरेक्शन में अपने आप कोई त्वरण नहीं होता है, लेकिन बाई दिशा में, ऊर्ध्वाधर दिशा में, ऊर्ध्वाधर दिशा में एक त्वरण होता है नीचे की दिशा में, जिसे अपन कहते हैं गुरुत्वीय त्वरण। इसका परिमाण नियत है और दिशा भी नियत है, तो ये नियत त्वरण से ही गति हो गई है। और अगर गति नियत त्वरण से हो रही है तो बेटा हमें अधिकार प्राप्त हो जाता है कि हम गति के समीकरण का उपयोग कर सकें, ठीक है। तो अपन बात करते हैं वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंकना, ठीक है। तो ये भी नियत त्वरण की ही गति है। एक्स दिशा, क्षैतिज दिशा में कोई त्वरण नहीं होता है, ऊर्ध्वाधर दिशा में त्वरण होता है कितना, जी के बराबर। तो देखो बेटा कुछ रिजल्ट्स अपन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर अपन चलेंगे सवालों पर, ठीक है। अगर हमने किसी वस्तु को ऊपर फेंका किसी वेग यू से, प्रारंभिक वेग यू से, तो हमारे मन में क्या-क्या सवाल आते हैं? जो सवाल हमारे मन में आते हैं एग्जाम में भी वही पूछ जाते हैं। हमने वस्तु को फेंका तो हम पूछेंगे अरे यार ये कितनी ऊपर जाएगी, वस्तु कितने ऊपर तक जाएगी। दूसरा कि वस्तु कितने समय बाद नीचे गिरेगी, वस्तु कितने समय बाद नीचे गिरेगी। और सवाल क्या हो सकता है कि वस्तु को अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचने में कितना समय लगेगा। तो आइए फटाफट अपन इसके रिजल्ट्स रिवाइज कर लेते हैं बच्चों। तो मान लीजिए वस्तु को अपन ने यहां से फेंका, वस्तु ऊपर गई, ऊपर जाएगी, फिर ऊपर एक मोमेंट के लिए, एक क्षण के लिए विराम में आएगी, इसका वेग कितना हो जाएगा जीरो, और फिर वस्तु वापस नीचे आने लगेगी, नीचे आएगी और जमीन से टकरा जाएगी, जमीन से टकरा जाएगी, ठीक है। अब मेन पॉइंट, वस्तु जिस चाल से फेंकी जाएगी, जिस चाल से फेंकी जाएगी उसी चाल से वापस आके टकराएगी। पॉइंट याद रखना, जिस चाल से फेंकी जाएगी उसी चाल से वापस आकर जमीन पर टकराएगी। हाँ, वेग बदल गया, क्यों? पहले ऊपर था अब नीचे, वेग तो सदिश राशि है ना, दिशा के कारण। पहले वेग ऊपर की दिशा में था, नीचे की दिशा में। वेग पहले भी परिमाण यू है वेग का, अभी भी परिमाण यू है, लेकिन दिशा बदल गई। तो हम कहेंगे कि जब वस्तु को हम ग्राउंड से ऊपर फेंकते हैं, वस्तु वापस नीचे पहुंचती है, तो वस्तु का वेग बदल जाता है, लेकिन चाल वही रहती है। कब? जमीन पर, जमीन पर। यहां तो बेटा परिमाण बदलता है। तो देखो बेटा, मैक्सिमम हाइट, अधिकतम ऊंचाई कितनी प्राप्त होती है? U square upon two G, two G याद रखना, ठीक है। ऊपर जाने का समय बराबर होता है नीचे आने का समय, ठीक है। जितना समय वस्तु को ऊपर जाने में लगता है उतना ही समय वस्तु को नीचे आने में लगता है, और उसका मान होता है कितना, you bye जी। आवर्तकाल की बात करें, जिसे अपन उड्डयन काल कहते हैं, आवर्तकाल कहना गलत होगा, उड्डयन काल। उड्डयन काल का मतलब वस्तु कितनी देर तक हवा में थी, मतलब वस्तु को ऊपर जाके नीचे आने में कितना समय लगेगा। तो उड्डयन काल हम ऐसे लिखते हैं, ऊपर जाने का समय प्लस नीचे आने का समय, ठीक है, तो u by g plus u by g ये कितना हो गया, happy birthday two u by g, happy birthday नहीं भाई, सिर्फ टू you by जी समय लगेगा। ठीक है, और, और कुछ पॉइंट नोट करने वाले, देखो अपन किसी इस लेवल पर देखें, इस ऊंचाई पर देखें, ठीक है, जमीन से कुछ ऊंचाई ले लो, एच वन ऊंचाई है मान लीजिए, एच वन ऊंचाई है, तो ऊपर जाते समय, ऊपर जाते समय अगर एच वन ऊंचाई पर चाल we one है तो नीचे आते समय भी चाल बेटा we one ही होगी, नीचे आते समय भी चाल कितनी होगी बेटा, we one ही होगी। ठीक है, नीचे से ऊपर का मोशन और ये ऊपर से नीचे का मोशन अपन देखते हैं तो सिमेट्रिकल होता है, सिमेट्रिकल होता है बेटा, जितनी चाल यहाँ पर है उतनी ही चाल यहाँ पर होगी। ठीक है, इसी प्रकार से किसी भी पॉइंट पर देख लो बेटा, जितनी चाल इस पॉइंट पर होगी ऊपर जाते समय उतनी ही चाल इस पॉइंट पर होगी बेटा नीचे आते समय। तो ये कुछ पॉइंट नोट करने वाले होते हैं, ये रिजल्ट्स हैं अपने। ठीक है, और ये कहानी होती ऊपर गई नीचे आ गई वस्तु, हाईएस्ट पॉइंट पर एक क्षण के लिए वस्तु विराम में आती है। अब इस पर आधारित अपन प्रश्न करेंगे, ठीक है, तो कहानी और क्लियर होगी। एक वस्तु ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी गई है, यदि वस्तु चार सेकंड तक हवा में रहती है तो वस्तु की अधिकतम ऊंचाई बताओ। अच्छा, वस्तु हवा में है कितने समय तक, चार सेकंड के लिए, तो चार सेकंड कौन सा समय हुआ, उड्डयन काल। उड्डयन काल क्या होता है, वो समय जिसके लिए वस्तु हवा में थी, मतलब वस्तु को ऊपर से जा, ऊपर जाके, नीचे से ऊपर जाके फिर नीचे आने में जो समय लगता है, अगर हम इस पॉइंट को ए बोलें, इस पॉइंट को बी बोलें, तो ए से बी तक का समय उड्डयन काल कहलाता है और इसका मान होता है two U upon g, two U upon g. यहाँ पर चाल यू है तो यहाँ पर भी चाल यू ही होगी। तो आपको जो समय दिया गया है चार सेकंड, वो उड्डयन काल ही दिया गया है बेटा, ठीक है, कि वस्तु ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंकी गई है, वस्तु चार सेकंड तक हवा में रहती है। तो देखो बेटा, यहां से वस्तु हवा में जाना स्टार्ट हो गई, वस्तु हवा में है, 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 अभी भी हवा में ही है। तो उड्डयन काल कितना हो गया, चार सेकंड, ये कितना हो गया two into U upon g, g का मान दस होता है, यहाँ पर दस रख दीजिए, तो यहाँ से आ, यू का मान आपको मिल जाएगा, यू का मान कितना आ गया चालीस बटे दो, बीस मीटर पर सेकेंड, बीस मीटर पर सेकेंड। और एच मैक्स हमें निकालना है तो H max is equal to होता है U square upon two g, U का मान कितना है बीस है, बीस ही है ना, तो बीस का स्क्वायर अपॉन टू जी बोले तो टू इंटू टेन मीटर, ये अधिकतम ऊंचाई आ गई बेटा, ठीक है।
चलिए अब देखो, ये थोड़ा सा स्पेशल सवाल लग रहा है, देखते हैं देखते हैं। एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर 25 मीटर प्रति सेकंड की चाल से फेंका जाता है तो वस्तु द्वारा तीसरे सेकंड में तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। वस्तु द्वारा तीसरे सेकंड में तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। तो देखो कई बार क्या होता है, जैसे बच्चों को याद होता कि एनवे सेकंड में तय की गई दूरी का सूत्र, तो एनवे सेकंड में तय की गई दूरी का सूत्र के लिए हम सीधा सीधा फॉर्मूला लगा देते हैं एस एनथ। एनवे सेकंड में तय की गई दूरी क्या होता है, U plus A by two, A by two into two N minus one, two N minus one. तो एस हमें निकालना है थर्ड सेकंड में, तो हमने यू की जगह कितना रखा है 25, प्रारंभिक वेग कितना है 25, प्लस ए की जगह बेटा माइनस जी, ए की जगह बेटा माइनस जी रखेंगे, त्वरण कितना होता है जी नीचे की ओर, ठीक है, तो minus G upon two into two into three minus one, ठीक है। तो एस थर्ड सेकंड में कितनी आ गई बेटा, तो आप लिखेंगे 25 माइनस जी का मान 10, तो ये माइनस पाँच हो गया, और इंटू ए भी कितना आ गया 5 आ गया। तो एस, एस थर्ड ये कितना आ गया, ये तो जीरो आ गया। तो हम क्या जीरो क्यों आ गया बेटा, ये विस्थापन है, यहाँ पर एस क्या होता है, ये विस्थापन होता है। क्या होता है, विस्थापन, विस्थापन शून्य है, दूरी नहीं होती है, है ना। तो इस तरीके से अपन करेंगे तो गलत, ठीक है। अब आप कहोगे सर इस सरल रेखीय गति है ना, तो दूरी और विस्थापन बराबर होना चाहिए। हम कहेंगे बेटा ये प्रक्षेप गति है, ऊर्ध्वाधर अपन ने फेंका है, ऊर्ध्वाधर गति है, तो यहाँ पर वस्तु की दिशा बदलती है, वस्तु की दिशा बदलती है, तो दूरी और विस्थापन जरूरी हो, सेम हो ऐसा जरूरी नहीं है। तो देखो बेटा यहाँ पर क्या ट्विस्ट है, क्या कहानी है। आप चलिए इसका आवर्तकाल निकालिए कितना है, आवर्तकाल नहीं, आवर्तकाल नहीं, ऊपर जाने का समय निकाल लीजिए, ऊपर जाने का समय कितना हुआ। तो ऊपर जाने का जो समय है टी अपवर्ड मोशन का, वो कितना होता है, you bye जी होता है, you bye जी। तो यू का मान कितना है 25, यू का मान कितना है 25, जी का मान कितना है 10। तो ऊपर जाने का जो समय है बेटा वो कितना आ गया, 2.5 सेकंड हो गया। तो वस्तु फेंके जाने पर, नीचे से फेंके जाने पर 2.5 सेकंड में ऊपर पहुंच जाती है, अधिकतम ऊंचाई पर पहुंच जाती है। और हमें बात करना है 3 सेकंड में। तो देखो ध्यान से समझना हो क्या रहा है यहाँ पर, हो क्या रहा है। वस्तु को हमने फेंका ऊपर, तो वस्तु गई ऊपर, ऊपर फेंका तो ऊपर ही जाएगी, फिर ऊपर जाके गुरुत्व के प्रभाव के कारण बेटा ये नीचे आई, आई नीचे इस तरीके से। यू से फेंका मतलब 25 से फेंका था तो 25 मीटर पर सेकंड से ही ये नीचे आ जाएगी।
25 मीटर पर सेकंड से ही नीचे आ जाएगी। तो देखो बेटा, जब वस्तु ऊपर गई तो यहाँ ऊपर पहुँचने का जो समय है वो 2.5 सेकंड है, 2.5 सेकंड। मतलब गति ऐसी हो रही होगी, यहाँ से वस्तु चली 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 चली, यहाँ पर कहीं समय हुआ होगा दो सेकंड, दो सेकंड, ठीक है। फिर यहाँ से यहाँ तक का जो समय है वो कितना है, पॉइंट फाइव सेकंड, यहाँ से लेके यहाँ तक का समय। तभी तो यहाँ जब वस्तु पहुँच रही है तो यहाँ पहुँचने का टोटल समय 2.5 है। तो आप बताओ, मान लीजिए दो सेकंड में वस्तु यहाँ पहुँची, दो सेकंड के बाद, ठीक है, तो यहाँ से ऊपर जाने में कितना समय लगा, तो ये समय लगा 0.5 सेकंड, 0.5 सेकंड। अब ये 0.5 सेकंड, ठीक है, अब आगे क्या होगा, आगे वस्तु अब नीचे आएगी, कहाँ आएगी बेटा, नीचे। तो नीचे वस्तु इधर आई, इधर आई, इधर आई, इधर आई, इधर आई, ये यहाँ तक का टाइम वापस से कितना 0.5 सेकंड हुआ। और उसके बाद, उसके बाद फिर वस्तु नीचे आएगी, तो मोशन सममिताकार होता है, तो यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना होगा बेटा, ये दो सेकंड ही होगा। इसका आवर्तकाल निकालो, आवर्तकाल नहीं, उड्डयन काल निकालोगे तो उड्डयन काल पाँच आ जाएगा। जितना समय नीचे से ऊपर जाने में लगता है उतना ही समय ऊपर से नीचे आने में भी लगता है। तो देखो यहाँ तक पहुँचने का समय पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, यहाँ तक पहुँचने का समय पॉइंट फाइव नहीं, पॉइंट टू फाइव, दो दशमलव पाँच। तो वस्तु की गति ऐसे रही होगी, दो दशमलव पाँच में यहाँ पहुँची, दो दशमलव पाँच में नीचे आ गई। और हमें थर्ड सेकंड की बात करना है, तो थर्ड सेकंड देखो बेटा कहाँ कंप्लीट होगा, यहाँ से यहाँ गए, ये दो सेकंड हो गया, फिर ऊपर जाने का समय, ऊपर जाने का समय पॉइंट फाइव और फिर नीचे आने का समय पॉइंट फाइव। तो जो मैंने हरे कलर से बनाया है ये तीन सेकंड हो चुके हैं, यहाँ से यहाँ तक दो सेकंड, फिर पॉइंट फाइव इधर, पॉइंट फाइव इधर, तो जो हरे कलर से है ये आपका थर्ड सेकंड है, तीसरा सेकंड है बेटा। तो इसी तीसरे सेकंड में हमें तय की गई दूरी निकालना है, तय की गई दूरी निकालना है। तो अब देखो इसको निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, जितनी दूरी ये वाली होगी इधर, यहां से यहां समय पॉइंट फाइव सेकंड, यहां से यहां तक का समय भी पॉइंट फाइव सेकंड, तो बराबर समय में बेटा ये दूरियाँ बराबर बराबर चली जाएँगी। तो जैसे इस पॉइंट को मैं नाम दे देता हूं कुछ एक्स, इस पॉइंट को नाम दिया वाई, इस पॉइंट को नाम दिया कितना जेड, जेड। तो जो दूरी एक्स वाई होगी वो बराबर होगी किसके, वाई जेड के, वाई जेड के, ठीक है। और थर्ड सेकंड में कुल दूरी, दूरी किसमें, थर्ड सेकंड में, तो ये कितनी हो जाएगी, X Y, X Y plus Y Z, X Y plus Y Z, और एक्स वाई और वाई जेड बराबर है तो आप इसको टू वाई जेड भी लिख सकते हैं। एक्स वाई और वाई जेड कैसे हैं बेटा, बराबर, ठीक है।
तो चलिए अपन मान रख देते हैं, आ, इसका मान निकाल लेते हैं बाई जेड। बाई जेड क्या है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी। बोलो कितने समय में चली गई दूरी, कितने समय में चली गई दूरी, तो आप कहेंगे सर पॉइंट फाइव सेकंड में चली गई दूरी। तो आप फोकस करना सिर्फ और सिर्फ किस पर, पॉइंट बाई और जेड पर। तो देखो बेटा यहाँ पर पॉइंट बाई है, यहाँ पर पॉइंट जेड है, ये समय कितना हुआ, ये समय जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड है, ठीक है। और पॉइंट बाई पर वस्तु का वेग कितना है, पॉइंट बाई पर वस्तु का वेग वी वर वी बाई, वी बाई हम कह देते हैं कितना है, जीरो है। इस पॉइंट पर वस्तु का वेग कितना है, वेलोसिटी एट पॉइंट वाई कितनी है बेटा, जीरो है। और इस पॉइंट पर हमें वेग की जरूरत पड़ेगी नहीं क्योंकि पूछा नहीं गया है। तो देखो हमें दूरी निकालनी है बाई और जेड के बीच में, बाई और जेड के बीच में प्रारंभिक बिंदु बताओ। तो आप कहेंगे बाई जेड के बीच में बात हो रही है, तो ये पॉइंट इनिशियल हो गया और ये फाइनल हो गया, फाइनल हो गया। तो देखो अपन गति का दूसरा समीकरण लगाते हैं इन दो पॉइंट के बीच में। तो दूसरा समीकरण होता है S is equal to U T plus half A T square, A T square. अब देखो बेटा अगर हम दिशा की बात करें, साइन कन्वेंशन की बात करें, चिन्ह पर पार्टी कि कब त्वरण पॉजिटिव लेना है, कब वेग पॉजिटिव लेना है, कब वेग ऋणा नेगेटिव लेना है, कब त्वरण नेगेटिव लेना है। तो सिंपल सी बात, जो चीजें ऊपर की दिशा में है वो पॉजिटिव और जो चीजें नीचे की दिशा में है वो नेगेटिव। इतना सा फंडा है। जो ऊपर की दिशा में वो पॉजिटिव, नीचे की दिशा में वो नेगेटिव। जी हमेशा नीचे होता है तो जी हमेशा ऋणात्मक होगा, ठीक है। तो चलिए अपन निकालते हैं। देखो यहां से यहां तक सरल रेखी गति है, सरल रेखी गति है तो दूरी और विस्थापन बराबर होंगे, इसलिए हमने विस्थापन का सूत्र लगा दिया। तो ए समय बाई और जेड के बीच में निकालना है, तो ये कितना हो गया, बाई जेड का मान होगा, प्रारंभिक वेग कितना है, शून्य है, समय कितना है, पॉइंट फाइव है, प्लस हाफ ए का मान कितना है बेटा, माइनस जी, बोले तो माइनस टेन, और इसका मान कितना है, जीरो पॉइंट फाइव का वर्ग, जीरो पॉइंट फाइव का वर्ग। यहां से जो मान निकल के आएगा बाई जेड का वो नेगेटिव होगा। नेगेटिव सिर्फ ये बता रहा है कि बाई और जेड के बीच का जो विस्थापन है वो नीचे की दिशा में, नीचे की दिशा में। तो यहां से आपको बाई जेड मिल गया, बाई जेड का मान उठा के बेटा यहां पुट कर दो, आंसर मिल जाएगा। बाई जेड का मान यहां रख दो, आंसर आ जाएगा। तो ध्यान देना बेटा, यहां पर क्या ट्विस्ट था कि यहां पर पार्टिकल पॉइंट टू फाइव में पहुंच रहा है, तो थर्ड सेकंड कौन सा हुआ, यहां से यहां तक का बेटा ये थर्ड सेकंड हुआ, तो पार्टिकल ऊपर गया और जितना ऊपर गया उतना ही नीचे गया, इसलिए विस्थापन जीरो आ रहा था। लेकिन दूरी कुल लंबाई होती है, यहां से यहां तक, फिर यहां से यहां तक। मुझे उम्मीद है क्वेश्चन क्लियर होगा। ये अच्छा सवाल है, इसमें गलती होने के चांस होते हैं, ठीक है, इसलिए इस बैच में आपको ये कराया गया है। हम्म, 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 हम्म।
हम्म। अब देखो अगला सवाल, एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है, यह वस्तु किसी निश्चित ऊंचाई समय टी वन तथा टी टू में तय करती है, तो वस्तु का प्रारंभिक वेग ज्ञात कीजिए। सवाल को समझना है। देखो बेटा, जो मैकेनिक्स होता है ना, मैकेनिक्स, ठीक है, जिसमें अपन गतिकी पढ़ते हैं, न्यूटन के गति के नियम पढ़ते हैं, कार्य ऊर्जा प्रमेय पढ़ते हैं, द्रव्यमान केंद्र पढ़ते हैं, घूर्णन गति पढ़ते हैं, तो इन सभी चीज़ों में आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि सवाल में जो लिखा गया है पहले उसको अच्छे से पढ़ो, पढ़ने के बाद डायग्राम बनाओ, चित्र बनाओ कि क्या बोला गया है सवाल में। चित्र दिया है तो अच्छी बात है, नहीं दिया है तो हमें चित्र बनाना है बेटा। तो इस सवाल में यहाँ पर क्या कहा जाता है कि कोई वस्तु है वो एक निश्चित ऊंचाई को, निश्चित ऊंचाई को, मान लीजिए ऊंचाई है, ठीक है, इसकी ऊंचाई कितनी है, एच है, इसकी ऊंचाई कितनी है बेटा, एच है। इस निश्चित ऊंचाई को दो बार पार करती है। देखो, किसी निश्चित ऊंचाई समय टी वन तथा टी टू में तय करती है, टी वन तथा टी टू में तय करती है। तो मान लीजिए हमने जब वस्तु को फेंका यहां से प्रारंभिक वेग यू से, प्रारंभिक वेग यू से, तो इस ऊंचाई तक पहुंचने में कितना समय लग गया इसको यहां तक पहुंचने में, इस ऊंचाई तक, इस ऊंचाई तक पहुंचने में इसको समय कितना लग गया बेटा, टी वन, टी वन समय लग गया। फिर अब इसी ऊंचाई को ये पार करेगी, यहां से ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी और फिर नीचे आएगी वस्तु, ऊपर जाएगी फिर नीचे आएगी। ये बेसिकली सरल रेखा में ही होता है, ऊपर गई नीचे आई, आपको दिखाई दे इसलिए मैंने इसका पाथ थोड़ा अलग बना दिया है। तो अब देखो वस्तु ने यहां से चलना शुरू किया और अंततः यहां पहुंच गई है, यहां से चलना शुरू किया यहां पहुंच गई है, ठीक है। इधर का समय तो टी वन पहले ही हो गया, तो बताओ यहां से चल के यहां पहुंची तो वस्तु ने कितनी ऊंचाई चली, एच ऊंचाई ही चली, कितनी ऊंचाई चली, एच ऊंचाई। तो यहां से यहां तक का जो समय है, यहां से यहां तक वस्तु ने अंततः एच ऊंचाई ही चली, ठीक है। कितनी ऊंचाई पार करी, एच ही करी। तो इसका जो समय दिया गया है वो अपन मान लेते हैं कितना, टी टू, कितना मान लिया, टी टू। तो देखो सिंपल सी बात है, यहाँ से ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, यहाँ तक का समय टी वन, ऊंचाई कितना है एच, और फिर यहाँ से यहाँ तक का जो समय है, यहाँ पर भी देखो कितनी लंबाई तय कर रही है, कितना विस्थापन इसका एच ही है, तो इसका जो समय है वो टी टू है। और हम बड़ी आसानी से ऐसे लिख सकते हैं T one plus T two is equal to आवर्तकाल, T one plus T two is equal to capital T, कुल समय हो गया यहाँ से यहाँ तक टी वन, यहाँ से यहाँ तक टी टू, तो आवर्तकाल कितना हो गया टी, ठीक है, T one plus T two. तो T one plus T two आवर्तकाल का सूत्र हम बचपन से जानते हैं, टू you upon जी होता है, और हमें मान निकालना है किसका, यू का, तो यू बराबर हो गया T one plus T two into G upon two.
ठीक है, इसको यहाँ ले जाओ, इसको उधर लेके जाओ, आंसर मिल जाएगा बेटा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है ये प्रश्न आपको क्लियर होगा। अब देखो, हम्म, ये नहीं नहीं नहीं, ये वाला सवाल कि अभी देखो वस्तु को हम कहाँ से फेंक रहे थे, ग्राउंड से। वस्तु को कहाँ से फेंक रहे थे, ग्राउंड से। अब वस्तु को हम अपन किसी मीनार के ऊपर चढ़ के फेंकते हैं, किसी ऊंचाई से वस्तु को फेंकते हैं। मान लीजिए हमारी मीनार है, इसकी ऊंचाई कितनी है, एच है। ऊंचाई कितनी है, एच। ठीक है, साइन कन्वेंशन में परेशान होने की जरूरत नहीं है। साइन कन्वेंशन में अपन ने क्या पढ़ा है कि ऊपर की दिशा की चीजें धनात्मक, जैसे यू कहाँ है, ऊपर, तो यू का मान पॉजिटिव होएगा, यू का मान पॉजिटिव। ठीक है, जी कहाँ होता है, नीचे होता है, तो जी का मान अपन नेगेटिव लिखेंगे। अब देखो हमने वस्तु को यहां से फेंका, इस जगह से हमने वस्तु को फेंका, तो अब वस्तु कहाँ जाएगी, ऊपर कोई इसको पकड़ लेगा क्या टप करके? नहीं, ये ऊपर जाएगी और फिर नीचे आएगी। तो वस्तु यहाँ से ऊपर गई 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 गई, फिर नीचे आई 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 और वस्तु यहाँ पर टकरा गई। इसका वेग यहाँ पर अपन मान लेते हैं कितना है, कितना है, कितना है, चलो v मान लेते हैं, कितना वेग मान लेते हैं, v। ठीक है, तो हमें फिर से क्या क्या ज्ञात करना होगा कि ऊप यहाँ से वस्तु को हमने फेंका तो ऊपर से नीचे आने में कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा। जैसे इस पॉइंट को हमने कहा ए, इस पॉइंट को कहा बी, तो ए से बी तक का समय क्या होगा, ए से बी तक का समय क्या होगा, पहला चीज। दूसरा, दूसरा कि जब वस्तु नीचे पहुंचेगी तो उसका वेग क्या होगा, हमें v का मान निकालना, उसकी चाल क्या होगी, चाल निकाल लेंगे तो वेग तो अपन लिख ही सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं अपन। अब देखो कि जब हमने वस्तु को फेंका यहां से ऊपर से नीचे आ गई वस्तु, तो वस्तु का विस्थापन कितना है, वस्तु का विस्थापन कितना है। तो आप कहोगे सर विस्थापन के लिए तो हम सिर्फ प्रारंभिक और अंतिम स्थिति देखते हैं, तो ये प्रारंभिक स्थिति और ये अंतिम स्थिति, प्रारंभिक अंतिम, तो विस्थापन इतना हुआ h के बराबर। अब हम कहें बताओ h ऊपर की दिशा में या नीचे की दिशा में, तो आप कहेंगे सर h नीचे की दिशा में, क्योंकि वस्तु यहां थी, यहां थी और अंततः, अंततः वस्तु यहां पहुंच गई। तो बताओ ऊपर गई कि नीचे आई, ऊपर गई या नीचे आई, अंततः तो वस्तु यहां थी, यहां पहुंच गई, तो वस्तु नीचे आई, तो वस्तु का जो विस्थापन है ये हमें पता चल गया, वस्तु का विस्थापन कितना हो गया, माइनस एच। ठीक है, वैसे तो वस्तु ऊपर भी गई नीचे भी आई, लेकिन जब हम विस्थापन की बात करते हैं तो ये प्रारंभिक और प्रारंभिक स्थिति की तुलना में अंतिम स्थिति नीचे है, इसलिए विस्थापन हमने ऋण का लिखा। ठीक है, अब देखो हमें समय ज्ञात करना है, वेग ज्ञात करना है, तो अपन कौन कौन से समीकरण का उपयोग करेंगे। तो एक S is equal to U T plus half A T square, A T square, तो एस का मान माइनस एच, यू का मान प्लस you लोगे, टी हमें ज्ञात करना है, प्लस हाफ ए की जगह बेटा माइनस जी लिख लो, into T square, into T square. अब देखो इसमें अज्ञात क्या है, इसमें अज्ञात सिर्फ समय है। एच हमें पता है, यू दिया गया है, यू दिया गया है, एच दिया गया है, अज्ञात सिर्फ समय है। हम यहां से हल करेंगे तो टी के मान मिलेंगे, टी के दो मान मिलेंगे, एक पॉजिटिव वाला और टी का एक मान मिलेगा नेगेटिव वाला। तो समय कभी नेगेटिव नहीं होता है बेटा, आंसर आ जाएगा पॉजिटिव वाला। ये कॉन्सेप्ट है, ये फंडा है। अब हमें वेग भी ज्ञात करना है कि जब वस्तु नीचे पहुंचेगी तो उसकी चाल क्या होगी, चाल क्या होगी। तो कौन सा समीकरण लगाएं, हमें देखो प्रारंभिक वेग पता है, अंतिम वेग पता है, प्रारंभिक और अंतिम वेग पता है, तो हमें समीकरण लगाना चाहिए कौन सा, गति का तीसरा समीकरण, जो कहता है v square equal to U square plus two A S. V का मान कितना है हमें ज्ञात करना है, यू का मान कितना है, यू ही है, ये आपको दिया गया है, चाहो तो प्लस यू लिख लो, U square plus two A की जगह बेटा माइनस जी और एच की जगह माइनस एच, सॉरी एस की जगह विस्थापन की जगह माइनस एच, क्यों विस्थापन नीचे, तो we square equal to कितना आ गया, U square plus two G H ही आ गया। वी का मान कितना आ गया, अंडर द रूट टू नहीं, U square plus two G H. अब ऐसे बहुत सारे सवाल आपको दिए जा सकते हैं। यू का मान सौ ले लो, आप एक होमवर्क कर लेना, ठीक है, कि एग्जाम्पल आप ले लो। एग्जाम्पल में हम क्या कह रहे हैं लल्ला, एग्जाम्पल में कह रहे हैं यू का मान कितना है बीस मीटर पर सेकंड और एच का मान आपको दिया गया है, ऊंचाई दी गई है सौ मीटर, सौ मीटर, ठीक है। तो आपको किस किस का मान ज्ञात करना है, ऊपर से नीचे आने तक का समय और नीचे पहुंचने पर वस्तु की चाल ज्ञात करना बेटा, ज्ञात करना, ठीक है। वीडियो पॉज करके अभी कर लो, अभी कर लो, फिर आगे बढ़ जाना। चलिए अब देखो बहुत बेहतरीन सवाल, मतलब ठीक सवाल, इसमें जो अच्छा सवाल बन सकता है वो, एक गुब्बारा नियत त्वरण दो मीटर प्रति सेकंड की दर से ऊपर जा रहा है, यदि पांच सेकंड के बाद गुब्बारे से एक कण को गिराया जाए तो वह कितने समय में नीचे पहुंचेगा, कितने समय में नीचे पहुंचेगा। तो देखो गुब्बारा मान लीजिए यहां से चलना शुरू किया ग्राउंड से, एक गुब्बारा था ऐसा, ठीक है, इसके अंदर कोई बॉक्स वगैरह था जिसमें कोई आदमी बैठा हुआ है। तो ये गुब्बारा जमीन से चलना शुरू किया, इसका प्रारंभिक वेग कितना था जीरो, और इसके पास त्वरण ऊपर की दिशा में है ए बराबर दो मीटर पर सेकेंड, दो मीटर पर सेकेंड ऐसे। अब ये गुब्बारा ऊपर जाता है, ऊपर जाता है, कितने समय तक ऊपर जाता है, पांच सेकंड के बाद, पांच सेकंड के बाद गुब्बारे से कण गिराया जाता है। तो गुब्बारा ऊपर चला, ऊपर चला, ऊपर चला, ऊपर चला, तो इसका वेग बढ़ेगा, गुब्बारे का वेग बढ़ रहा है, ऐसा ही गुब्बारा है। तो मान लीजिए पांच सेकंड के बाद यहां से यहां तक का समय कितना दिया गया है बेटा आपको, पांच सेकंड, पांच सेकंड, पांच सेकंड में गुब्बारा यहां पहुंच गया। गुब्बारा कहां पहुंच गया बेटा, यहां। तो इस समय गुब्बारे की चाल अपन मान लेते हैं कितना है, कितना है, चलो we, we one मान लो। अभी गुब्बारे की चाल कितना है, we one मान लीजिए। और गुब्बारे का जो हाइट है, विस्थापन है ऊपर की दिशा में, हम इसको एच वन मान लेते हैं, एच वन। तो जमीन से छोड़े जाने के पांच सेकंड बाद हम गुब्बारे का वेग ज्ञात कर लेते हैं और गुब्बारे का विस्थापन ज्ञात कर लेते हैं। तो गुब्बारे का वेग ज्ञात करने के लिए पहला समीकरण, पहला समीकरण हम लगाते हैं इस और इस पॉइंट के बीच में। चलो नाम दे दो, इस पॉइंट को हमने कहा एक्स, इस पॉइंट को हमने नाम दिया वाई। एक्स और वाई के बीच में पहला समीकरण, एक्स व वाई के बीच गुब्बारा बोले तो बैलून, गुब्बारे का मोशन, गुब्बारे की गति। तो देखो पहला समीकरण v बराबर u plus A T, v बराबर u plus A T, v वेग कितना, we one ऊपर की ओर, u कितना जीरो, a कितना है टू, a को धन का क्यों लिया, ये ऊपर जा रहा है, गुब्बारे का त्वरण कहाँ है बेटा, ऊपर की ओर, ठीक है, इसलिए हम इसको प्लस कर लेंगे, प्लस टू। समय कितना है पांच सेकंड, तो we one का मान कितना आ गया, we one का मान आ गया दस मीटर पर सेकंड, दस मीटर पर सेकंड। अब हम ये भी निकाल लेते हैं गुब्बारा कितनी हाइट पर पहुंच गया होगा पांच सेकंड में। तो कौन सा समीकरण उपयोग करना चाहिए, दूसरा वाला समीकरण, कि उसी में विस्थापन आता है, पांच सेकंड बाद गुब्बारे का विस्थापन, तो s बराबर U T plus half A T square. S का मान हमें ज्ञात करना है, एच वन हमने माना है, यू का मान जीरो है, इस समय पाँच सेकंड है, प्लस हाफ ए का मान कितना है दो, टी का मान कितना है पाँच, तो पाँच का वर्ग, तो दो से दो उड़ गया, यहाँ से एच वन का मान कितना आ गया पच्चीस मीटर, एच वन का मान आ गया है बेटा पच्चीस मीटर, ठीक है, यस सर, ठीक है, ठीक है, एच वन मिल गया। तो अब यहां से जो कण छोड़ा जा रहा है, कण छोड़े जाने की प्रक्रिया ध्यान से सुनना, अच्छे सवाल हैं तो ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान सुनना। अब इसके अंदर कोई खुरापाती बालक बैठा था, इस बालक ने पत्थर छोड़ा, पत्थर छोड़ा, तो बताओ पत्थर का प्रारंभिक वेग शून्य होगा क्या, शून्य होगा क्या? तो बेटा ध्यान से सुनना, अगर हम किसी गतिमान निकाय से, मतलब किसी भी निकाय से हम वस्तु को छोड़ते हैं, छोड़ते हैं, है छोड़ दी, तो उसके पास उतना ही वेग होता है जितना कि गतिमान वस्तु के पास था। तो एक गुब्बारे से छोड़ा गया है, गुब्बारे का वेग we one है, तो इसका वेग भी we one होगा, जो हमने पत्थर छोड़ा है उसका, तो इसका वेग हो गया we one. अब अपन पत्थर की स्टडी करेंगे, पत्थर को जो छोड़ा गया उसकी स्टडी करेंगे। फिर से सुन लो, हमने पत्थर को छोड़ा किससे? गुब्बारे से। तो जितना वेग गुब्बारे का होगा, जिस दिशा में होगा, उतना ही वेग इस कण के पास होगा, ठीक है। तो इसके पास कितनी चाल थी? We one ऊपर की दिशा में, तो इसके पास भी चाल we one होगी ऊपर की दिशा में। अब ये कण क्या करेगा, यहां से ऊपर जाएगा और फिर नीचे आ जाएगा। ये कण ऊपर जाएगा और फिर नीचे आ जाएगा। तो अब देखो बेटा, ये केस कौन सा बन गया है, कौन सा केस बन गया? अब ये वही केस बन गया ना, किसी मीनार से, किसी मीनार से पत्थर को ऊपर फेंकने वाला। कैसे? इस हाइट एच वन को आप क्या मान लो, ये मीनार है, क्या है? मीनार है। अब यहां से हमने we one चाल से इसको पत्थर को ऊपर फेंका तो ये ऊपर जाएगा, नीचे आएगा। तो अब देखो बेटा, ये केस अपना वही केस बन गया। हम्म, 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 हम्म। ये वाला कि इसकी हाइट कितनी है एच वन, जिसका मान हम निकाल चुके हैं कितना आया है 25 मीटर। यहां से पत्थर फेंका गया है किस चाल से, we one, जिसका मान कितना आ गया था we one, तुम्हारा मान कितना आया था, we one का मान आया था 10 मीटर पर सेकंड, 10 मीटर पर सेकंड। तो यहाँ से ऊपर जाएगा और ये नीचे आ जाएगा। अब आपको जो भी चीज़ ज्ञात करनी है वो ज्ञात कर सकते हैं, जो भी चीज़ ज्ञात करनी है वो ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अपन हाइट तो पता है ही, क्या पूछे होंगे, समय पूछे होंगे। पूछा क्या है, नीचे कितने समय में पहुंचेगा, नीचे कितने समय में पहुंचेगा। तो ये यहां से चल के यहां पहुंच रहा है, यहां से चल के यहां पहुंच रहा है, तो समय कितना लगा, तो s बराबर U T plus half A T square, half A T square. S का मान कितना बेटा, तो हम कहेंगे माइनस पच्चीस। क्यों, प्रारंभिक स्थिति ए अंतिम ए, प्रारंभिक स्थिति बेटा योस है भाई, प्रारंभिक स्थिति ये है, अंतिम ये है, तो विस्थापन नीचे है माइनस पच्चीस। यू प्रारंभिक वेग कितना है, प्लस फाइव के ten, ten, ten metre per second, ten metre per second, ठीक है। इसके पास त्वरण कितना, अब देखो कण को गुब्बारे से छोड़ दिया गया, तो कण को अब गुब्बारे से कुछ लेना देना नहीं है, कण गुरुत्व के अधीन गिर रहा है, गुरुत्व के अधीन गिर रहा है, तो इसके पास जो त्वरण होगा कण का वो जी होगा नीचे के तरफ, ठीक है। तो यू का मान हो गया, ए का मान कितना माइनस जी, बोले तो माइनस टेन। टी आपको निकालना है, सबके मान रखना, टी निकाल लेना, सबके मान रखो, टी का मान पाओ। वेग निकालना होता तो हम तीसरा समीकरण लगा देते, V square is equal to U square plus two A S. कहाँ पर वेग, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर। यू का मान पता है, ए का मान पता है, एस का मान पता है, अपन वेग भी निकाल सकते थे अगर पूछा जाता तो। तो सीखते चलो बेटा इन कॉन्सेप्ट्स को।
चलिए, तो ये ऊर्ध्वाधर गति से संबंधित चीजें हैं। हम्म, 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 हम्म। एक सवाल और कि एच वस्तु, एक वस्तु एच मीटर की ऊंचाई से, ऊंचाई से मुक्त रूप से गिराई जाती है तो इसका जमीन तक पहुंचने में टी समय लगता है, तो वस्तु मुक्त रूप से गिराने के टी बाई टू सेकंड के पश्चात कहाँ पहुंचेगी। अच्छा देखो, पिछले केस में जो हम केस पढ़ रहे थे उसमें वस्तु को मीनार से ऊपर फेंका था, ऊपर। अब हम थ्योरी समझ लेते हैं कि वस्तु को अगर किसी मीनार से छोड़ा जाए तो, छोड़ा जाने का मतलब हुआ प्रारंभिक वेग जीरो। बहुत पढ़ना है बेटा, बहुत पढ़ना है। ये आदमी खड़ा है, दुष्ट बालक, इसके पास वस्तु थी, इसने वस्तु को छोड़ दिया, छोड़ दिया मतलब ड्रॉप किया है। क्या किया है? ड्रॉप। तो ड्रॉप करने का मतलब होता है बेटा इसने इसको कोई वेग एक नहीं दिया, कोई ताकत नहीं लगाई है। प्रारंभिक वेग कितना है? जीरो है। अब ये नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, यहाँ पहुंच गया। कहाँ पहुंच गया? यहाँ पर। वेग मान लीजिए v, sorry चाल मान लो कितनी है v, इसकी ऊंचाई कितनी है h। अब देखो इसकी प्रारंभिक स्थिति कहाँ है? यहाँ है आई। अंतिम स्थिति कहाँ है? यहाँ पर एफ। तो विस्थापन बताओ, पॉजिटिव लिखोगे या नीचे लिखोगे? तो आप कहोगे सर प्रारंभिक स्थिति तो ऊपर है, अंतिम नीचे, तो इसका विस्थापन नीचे की दिशा में हुआ है। तो एस का मान आप कितना लिखोगे बेटा? S is equal to minus H. A का मान कितना? माइनस जी। ये तो हमेशा ही नीचे हो जाता है। कुछ बच्चे कहते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर कण नीचे आ रहा है, जी भी नीचे, हमें जी धन का लेना चाहिए। हमने कहा नहीं बेटा नहीं, एक ही साइन कन्वेंशन फॉलो करो, जो चीज ऊपर है वो पॉजिटिव, जो नीचे है वो नेगेटिव। अपने आप आपका आंसर सही ही आएगा। ठीक है, और ये हो गया। हमें क्या ज्ञात करना है कि ऊपर से नीचे आने में कितना समय लगेगा, तो हम ए वाला, ठीक है, क्या क्या पूछा जा सकता है, जैसे हमने इस पॉइंट को ए बोला, इस पॉइंट को बी बोला, तो पूछा जा, पूछा क्या जाएगा, ए से बी तक का समय। और फिर देखो बिंदु ए पर वेग तो जीरो है, हम पूछेंगे क्या बिंदु बी पर वेग बताओ, बिंदु बी पर वेग बताओ। तो समीकरण कैसे लिखेंगे अपन, S is equal to U T plus half A T square. कौन सा समीकरण है बेटा ये, कौन सा है? दूसरा समीकरण। एस का मान माइनस एच, यू का मान जीरो प्लस हाफ, ए का मान minus G into T square, minus से माइनस उड़ गया, टी का मान कितना आ गया, root two H by G. लोग इसको याद भी रखते हैं, क्या करते हैं, याद भी रखते हैं, टू एच बाई जी। कब? जब वस्तु को छोड़ा जाए तब, फेंक नहीं रहे हैं, वस्तु को छोड़ा गया है तो एच ऊंचाई नीचे आने में कितना समय लगता है, under the root two H by G. और अगर कदाचित आपको चाल ज्ञात करना है, भी बी ज्ञात करना है, तो अपन लगेंगे, लिखेंगे V square equal to U square plus two A S. V हमें ज्ञात करना है, अंतिम पॉइंट बी पॉइंट है, प्रारंभिक वेग बिंदु ए का वेग शून्य है, प्लस टू ए की जगह माइनस जी, एस की जगह माइनस एच। तो लोग इसको भी याद रखते हैं कि नीचे पहुंचकर जो वस्तु का वेग हो जाएगा वो under the root two G H हो गया।
माइनस माइनस पुलिस, ठीक है, माइनस माइनस पुलिस। जरूर नहीं है कि हमेशा आंटी ही पुलिस बुलाएं, अपन भी बुला सकते हैं। यो माइनस माइनस को गुणा करो, पुलिस आ गई, पुलिस, पुलिस नहीं भाई, प्लस प्लस, ठीक है। तो इस रिजल्ट को याद भी रख सकते हैं, बहुत जगह काम आता है एक्चुअली ये रिजल्ट कि हम किसी ऊंचाई से अगर वस्तु को ड्रॉप करें, छोड़ दें, प्रारंभिक वेग शून्य हो, तो नीचे पहुंचने का समय टू एच बाई जी और नीचे पहुंचने पर वेग under the root two G H. अब आइए इसका एप्लीकेशन, आइए बताओ, एक वस्तु को एच ऊंचाई से गिराया तो कितना टाइम लगा? Under the root two H by G लगा। एच ऊंचाई से गिराया है ना मुक्त रूप से, ठीक है। इसका जमीन तक पहुंचने में समय कितना लगता है? टी, ये टी समय अपन ने लिख लिया। वस्तु मुक्त रूप से गिराने के टी बाई टू सेकेंड के पश्चात कहाँ होगी? तो मान लीजिए टी बाई टू सेकेंड के पश्चात वस्तु ने कितना चला? एच वन ऊंचाई, कितनी? एच वन ऊंचाई। तो एच वन ऊंचाई में कितना समय लगेगा? मैं फोटो भी बना देता हूं। यहाँ से वस्तु को छोड़ा गया, वस्तु चली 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 चली, यहाँ पहुंच गई, यहाँ पहुंच गई, ठीक है। ये जो समय लगा है इसमें कितना समय है? टी। सवाल ये कहा जाता है कि जब हमने वस्तु को यहाँ से छोड़ा, यहाँ से ये ऊंचाई है बेटा एच, यहाँ से छोड़ा तो टी बाई टू समय में, मान लीजिए यहाँ पहुंचने तक का समय कितना है, यहाँ से यहाँ तक का समय है T by two, T by two. तो टी बाई टू समय में वस्तु कितना चली होगी, कितना चली होगी? तो मान लीजिए टी बाई टू समय में वस्तु जो चली है वो दूरी है H one, H one, H one, ठीक है। तो देखो यहाँ से प्रारंभिक वेग शून्य है, तो यहाँ से यहाँ तक का जो समय है, यहाँ से यहाँ तक का समय है जो कितना सवाल में बोला गया है टी बाई टू, यहाँ से यहाँ तक का समय कितना बोला गया है टी बाई टू, तो टी बाई टू बराबर कितना हो जाएगा अंडर द रूट टू, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी बताओ कितनी है, तो आप कहोगे sir H one, H one upon G, two H one upon G, ठीक है। अब हमारे पास एक समीकरण ये हुई गवा, दूसरा समीकरण ये हो गया, इन दोनों समीकरणों से अपन को क्या करना है, एच वन का मान निकालना है। तो एक काम करते हैं अपन टी की जगह इसका मान रख देते हैं। तो टी कितना है, टी का मान यहाँ से कितना आ गया, टी का मान यहाँ से दो का इधर गुणा कर दो, तो दो into two H one by G, two H one by G. देखो बेटा यहाँ से अपन निकाले ना टी का मान, तो टी बराबर कितना आ गया दो into under the root two H one by G आ गया, two H one by G आ गया। ठीक है दोस्त, तो अपन इसको इधर लिखें तो ये कितना हो जाएगा, under the root two H by G वर्ग कर दो तो इधर आ गया फोर, इधर आया टू एच वन अपॉन कितना हो गया जी बराबर हो गया टू एच बाई जी। काटा कूटा मचाओ, जी से जी उड़ गया, टू से टू उड़ गया, तो एच का मान कितना आ गया H by four, sorry H one का मान कितना आ गया कैपिटल एच बाई फोर।
देख लो, यस। तो सतह से, सतह से, सतह से दूरी हमें नापना है सतह से, तो इसका मान सतह से मतलब सतह ये रही, सतह ये रही, तो सतह से ये मान कितना हुआ एच माइनस एच वन, तो H minus H by four, H by four, ये कितना आ गया three H upon four, three H by four बोले तो ये वाला आंसर हो गया। सतह से थ्री एच बाई फोर ऊंचाई पर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए अब अपन बात करते हैं कुछ असंभव ग्राफ की, तो ध्यान देते चलना, मैं ग्राफ बना रहा हूँ। ये इधर हमने समय लिया, यहाँ पर अपन ने लिया है दूरी, दूरी, और ग्राफ ऐसा बना दिया, मान लो ऐसा इधर से, बताओ ये सही ग्राफ है कि नहीं है? तो आप कहेंगे नहीं सर ये ग्राफ सही नहीं है। कारण क्या है? कारण क्या है बेटा कि इस पॉइंट के बाद अगर अपन देखें, इस पॉइंट के बाद तो दूरी घटने लगी है। देखो दूरी बढ़ी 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 बढ़ी, इस पॉइंट के बाद दूरी घट रही है, तो ये ग्राफ सही नहीं है, ठीक है, क्योंकि दूरी कभी घट नहीं सकती, हमें पता है। और ग्राफ देखो, यहाँ पर हमने ग्राफ बनाया विस्थापन, विस्थापन या दूरी का, विस्थापन या दूरी का, और ग्राफ कुछ ऐसे है, तो ये ग्राफ सही है क्या? आप कहेंगे नहीं सर ये ग्राफ भी संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि हम टाइम में वापस जाने लगे, इधर टाइम है बेटा, हम इस टाइम तक पहुंच गए थे, इस तक। अब बताओ आप कभी टाइम में वापस आ सकते हो क्या? वापस आ सकते हो? आप कहेंगे नहीं सर हम कभी टाइम में वापस नहीं आ सकते। तो कभी भी टाइम में वापस आने वाला ग्राफ है, मान लीजिए यहाँ दस सेकंड हो चुके हैं, कितना सेकंड हो चुका है? दस सेकंड, फिर आप वापस लौट आए, वापस लौट आए, बेटा टाइम में आप वापस कभी आ सकते हो क्या? नहीं आ सकते हो। मान लीजिए आप अभी बारहवीं क्लास में हो, तो बे, बेटा वापस आप दसवीं क्लास में जा सकते हो क्या? उस टाइम में जा सकते हो क्या जब आप दसवीं क्लास में थे? नहीं जा सकते। तो इसलिए ग्राफ संभव नहीं है। तो बहुत सारे ग्राफ इस प्रकार के होते हैं, तो अपन को देखना है कि जैसे हम ऐसा ग्राफ बना दें, यहाँ पर लिया है स्पीड और यहाँ पर लिया है समय, और ये ग्राफ कुछ ऐसे है, ऊपर गया नीचे आ गया, तो ये भी असंभव ग्राफ है। क्यों? क्योंकि बेटा स्पीड, स्पीड कभी नेगेटिव नहीं हो सकती। यहाँ पर देखो बेटा स्पीड कैसी है, स्पीड कैसी हो गई नेगेटिव, तो स्पीड कभी नेगेटिव नहीं हो सकती है, नेगेटिव स्पीड कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, क्योंकि स्पीड इज इक्वल टू अपन क्या लिख सकते हैं, जैसे एवरेज स्पीड लिखा, स्पीड अपन को कैसे मिलती है, इधर दूरी होती है बटे समय होता है, दूरी कभी ऋणात्मक नहीं होती, दूरी कभी ऋणात्मक नहीं है तो स्पीड भी कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, ठीक है, ऐसा।
अब देखो ग्राफ का महत्व, विस्थापन समय के ग्राफ का महत्व, ठीक है। तो ध्यान देना बेटा, विस्थापन और समय के ग्राफ का क्या महत्व है। तो देखो ग्राफ के दो ही चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, इधर एस इधर ए। एक तो अपन लिखते हैं स्लोप, स्लोप को हिंदी में कहते हैं प्रवणता, प्रवणता, ठीक है। तो प्रवणता वास्तव में क्या होता है, डी वाई बटे डी एक्स होती है, डी वाई बटे डी एक्स, ठीक है। दूसरी चीज क्या होती है, दूसरा चीज होता है बेटा एरिया, एरिया। तो एरिया को अपन कैसे लिखते हैं, integral y dot d x. अब कोई भी ग्राफ दिया गया हो, कोई भी ग्राफ, बस आप ये प्रवणता और एरिया निकालते चलिए तो आपको पता चल जाएगा कि किस ग्राफ से हमें क्या मिलेगा, ठीक है। अब देखो इनमें संबंध क्या होता है आपस में। वेग, देखो तीन राशियां हैं, एक विस्थापन, दूसरा वेग, तीसरा त्वरण। विस्थापन, वेग, त्वरण, तीन राशियां हैं अपने पास, ठीक है। संबंध क्या होता है, तो हम कहेंगे वेग बराबर होता है डी एस बटे डी टी और ए बराबर क्या होता है, डी भी बटे डी टी। ये मेन समीकरण है, मेन समीकरण यही है, v बराबर डी एस बटे डी टी और ए बराबर D V upon D T. अब देखते हैं अपन को किससे क्या मिल सकता है। इस ग्राफ में, इस ग्राफ में मैं लिखूं तो डी बाई की जगह क्या लिखा है, एस, तो डी एस और एक्स की जगह क्या है, यहां पर टी है, तो D S upon D T. ध्यान देना, प्रवणता होती है D Y upon D X. अब वाई की जगह जो लिखा है रख दो, ए किसकी जगह लिखा है, वाई की जगह। यहां पर कौन सी अक्ष होती थी, एक्स अक्ष, तो एक्स अक्ष की जगह क्या लिखा है, टी, तो वाई की जगह एस लिखा और एक्स की जगह टी लिखा, तो बेटा ये क्या आ गया, डी एस बटे डी टी, डी एस बटे डी टी क्या होता है, वेग। आहा, आंख बंद करके हमको वेग मिल गया। क्या मिल गया बेटा, वेग। यहाँ पर देखो, हम्म, इंटीग्रल, यहाँ बाई, बाई की जगह क्या है, एस, और यहाँ पर क्या है, डी टी, तो एस इंटू डी टी, ये कोई राशि नहीं होती है, तो इसके एरिया से हमें कुछ नहीं मिल रहा है, एरिया से हमको कुछ नहीं मिला, गलत नहीं है लेकिन एरिया से अपन को कोई अच्छी चीज़ नहीं मिली है। अब इसको कुछ बदल, बदल ही नहीं सकते, बताओ एस की जगह क्या लिखोगे, कुछ नहीं लिखोगे, तो इस प्रकार से हो गया। अगला ग्राफ देखो, सभी ग्राफ ऐसे ही समझना है। अपन बात कर लेते हैं वेग व समय का ग्राफ, वेग व समय का ग्राफ। तो वेग व समय के ग्राफ में देखो फिर से वही बात, इधर लिया है अपन ने समय, यहाँ लिया है वेग। रिवीजन चल रहा है, स्पीड पकड़नी पड़ेगी, तेज चलो, तेज तेज चलो बेटा तेज। तो इसका स्लोप बताओ क्या लिखोगे सर, स्लोप बोले तो प्रवणता, तो प्रवणता होती है D Y upon D X. यहाँ क्या लिखोगे तो आप कहेंगे सर डी वाई की जगह भी किसकी जगह लिखा है, वाई की जगह, तो वाई की जगह वी लिख दिया। एक्स की जगह क्या लिखा है, टी लिखा है, तो हमने यहाँ पर टी लिख दिया। अगला D V upon D T, ये तो त्वरण होता है, क्या होता है, त्वरण। तो इसके स्लोप से आपको क्या मिल गया, त्वरण। एरिया लिखो, एरिया, एरिया। तो एरिया बराबर क्या होता है, वाई डॉट डी एक्स होता है। तो इंटीग्रल वाई, वाई की जगह वी, डी एक्स की जगह टी, ये मिला। अब इससे हमें को कुछ मिल सकता है क्या, कुछ मिल सकता है क्या, देखते हैं। तो देखो v की जगह कुछ लिख सकते हो क्या, s की जगह तो हम कुछ नहीं लिख पा रहे थे, यहाँ s नहीं था, ds था, ds था, लेकिन हम v की जगह ds बटे dt लिख सकते हैं। V की जगह क्या लिख सकते हैं बेटा, ds बटे dt। तो ds upon dt लिख दिया, इंटू dt कर दिया, इससे एक कट गया तो ये बचा है integral ds, integral ds कितना हो गया, s हो गया। तो इससे हमें इसके ग्राफ के एरिया से मिल गया विस्थापन। देखो ग्राफ बहुत सारे हो सकते हैं, सोचना ऐसे ही है, विस्थापन, ठीक है। अगला ग्राफ त्वरण व समय, त्वरण व समय, तो इसको आपको खुद से करना है, खुद से करना है, क्या मिलेगा, ट्राई, ट्राई करना है, ठीक है। मैं मिलता क्या मैं लिख के बता देता हूँ। इसके स्लोप से आपको मिलेगा, स्लोप से मिलेगा कुछ नहीं, स्लोप से मिलेगा हमें D A upon D T. वास्तव में ये राशि हम पढ़ते नहीं हैं, इसको सुपर एक्सेलरेशन या जर्क बोलते हैं, जर्क बोलते हैं, काम की चीज़ नहीं है अपने, ठीक है। एरिया काम का चीज़ है। तो देखो एरिया, एरिया से अपन को क्या मिलेगा, यहाँ वेग में परिवर्तन, वेग में परिवर्तन। सर एक बार बता ही दो ना, क्या होमवर्क दे रहे हो, एक बार बता दो क्या मैं वेग में परिवर्तन मिल रहा है। तो देखो बेटा यहाँ हमने लिया ए, यहाँ लिया टी, एरिया लिखो इसका। तो एरिया अपन क्या लिखते हैं, integral by dot D x लिखते हैं। बोलो बेटा एरिया क्या लिखा जाता है, integral by dot D x. तो इंटीग्रल बाई की जगह क्या है ए, और डी एक्स, एक्स की जगह क्या है टी है। अब देखो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, ए की जगह क्या लिख सकते हैं, D V upon D T, D V upon D T into D T, into D T, D T से डी टी उड़ गया, डी टी से डी टी उड़ गया, ऐसा डी टी से डी टी उड़ गया। तो एरिया इज इक्वल टू हमें एरिया बोले तो क्षेत्रफल इज इक्वल टू क्या मिल गया, क्षेत्रफल इज इक्वल टू क्या मिल गया, इंटीग्रल डीवी। अब यहाँ पर अपन लिमिट भी लगा लें, प्रारंभिक वेग से लेके अंतिम वेग, है ना, समाकलन करते हैं तो अपन लिमिट लगाते हैं। तो इसका समाकलन हो गया डीवी का समाकलन, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन को खा गया, मैथ के स्टूडेंट हो समाकलन करना आपको आता है, रिवीजन बैच में हो, तो v इनिशियल और ये हो गया बेटा आपका v फाइनल, तो इसको अपन ऐसे लिखेंगे v final minus v initial, अर्थात ये क्या है बेटा, वेग में परिवर्तन, v final minus v initial is वेग में परिवर्तन। तो आप इसको याद रख सकते हैं। आप चार्ट बना सकते हैं कि विस्थापन, वेग, त्वरण, त्वरण। तो यहाँ, यहाँ से अपन कैसे जा सकते हैं, स्लोप निकाल के। इसके ग्राफ का स्लोप निकालोगे तो वेग मिलेगा, इसका स्लोप निकालोगे, स्लोप निकालोगे तो त्वरण मिलेगा। जब आप उल्टा जाओगे तो इसका एरिया निकालोगे, एरिया, तो एरिया से आपको मिलेगा वेग में परिवर्तन। अगर त्वरण का ग्राफ है, आपने एरिया निकाला तो वेग नहीं, बेसिकली हमें क्या मिलता है बेटा, एरिया से वेग में परिवर्तन मिलता है। मैंने सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है, वेग में परिवर्तन, ठीक है। वेग का ग्राफ है, विस्थापन चाहिए तो फिर से आप क्या करो, एरिया निकाल लो, एरिया निकाल लो। तो ऐसे आप याद भी रख सकते हैं इसको। अब बात करते हैं अपन आपेक्षिक गति की, आपेक्षिक गति की। तो देखो, जब हम किसी वस्तु की गति को किसी गतिमान वस्तु के ऊपर खड़े होकर देखते हैं तो प्रेक्षण को हम आपेक्षिक गति कहते हैं। समझो, समझो कहानी क्या है, समझो, सीखो, सीखना बेटा, टाइम होने वाला है। तो जब हम किसी वस्तु की गति को किसी गतिमान वस्तु के ऊपर खड़े होकर देखते हैं, मतलब कोई वस्तु गति कर रही, गति कर रही है, अब उसमें बैठ के आप किसी वस्तु की गति को देख रहे हो तो ये आपेक्षिक गति कहलाती है। जैसे आप ट्रेन में बैठे हैं, ट्रेन चल रही है, अब चलती हुई ट्रेन में बैठ के आप किसी दूसरी चीज की गति देखेंगे तो वो आपेक्षिक गति कहलाती है, ठीक है। आप ट्रेन में जरूर नहीं, आप घोड़े पे बैठ जाओ, आप घोड़े पर बैठ रहे हो, घोड़े पर बैठकर किसी दूसरी वस्तु की गति को देखोगे तो आपेक्षिक गति कहलाएगी। आप घोड़े पर बैठे हैं, घोड़ा चल रहा है, ठीक है। अब देखो, जिस जगह अपन बैठ के देख रहे हैं गति को, उसे हम संदर्भ निकाय कहते हैं। घोड़े पर बैठे हो तो संदर्भ निकाय घोड़ा है, ट्रेन में बैठे हो तो संदर्भ निकाय ट्रेन है। अंग्रेजी में इसको कहते हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस। हाँ, कछुए के ऊपर बैठे हो तो संदर्भ निकाय कौन हो गया, कछुआ हो गया, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब देखो, जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है वो दो प्रकार के होते हैं, एक हम कहते हैं जड़त्वीय निकाय, एक कहते हैं अजड़त्वीय निकाय। जड़त्वीय निकाय और अजड़त्वीय निकाय। तो ध्यान देना, ये आगे वाले चैप्टर में भी काम आता है। तो जड़त्वीय निकाय वे निकाय होते हैं जहां पर वेग नियत रहता है, वेग नियत, वेग नियत नहीं, हम ऐसा कहते हैं जहां त्वरण शून्य हो, त्वरण कितना हो बेटा, शून्य हो। और अजड़त्वीय निकाय वे निकाय होते हैं जहां पर त्वरण शून्य नहीं है, त्वरण नहीं है, क्या नहीं है, शून्य नहीं है, त्वरण शून्य नहीं है, इनको अपन ऐसा कहते हैं। ठीक है बेटा, चलिए अब देखो प्रश्न पर अपन आएंगे, आगे आएंगे, लेकिन आपेक्षिक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, आपेक्षिक वेग ज्ञात करने का तरीका, तरीका, आपेक्षिक वेग ज्ञात करने का तरीका क्या होता है? तो देखो हमने कहा कि कभी हमें ए का वेग दिया है बी के सापेक्ष, ठीक है, कुछ दिया है छः मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड, ये अपन ने कहा कुछ सिक्स आई कैप दिया है, और फिर हमें बी का वेग दिया है सी के सापेक्ष, मान लीजिए बारह जे कैप है, बारह जे कैप, ठीक है। अब हमें ए का दिया है बी के सापेक्ष, बी का दिया है सी के सापेक्ष, तो अब क्या पूछेंगे, ए का सी के सापेक्ष या सी का ए के सापेक्ष, ठीक है। तो अच्छा पहले एक चीज और सीख लो कि हमें ए का बी के सापेक्ष दिया है तो बी का वेग ए के सापेक्ष कितना हो गया, तो सिर्फ चिन्ह बदल दो, ये छह था तो माइनस सिक्स आई कैप हो गया। अगर हमें ज्ञात करना है सी का वेग बी के सापेक्ष, आपको दिया क्या है, बी का वेग सी के सापेक्ष, हमें सी का निकालना है बी के सापेक्ष, तो बेटा बस चिन्ह बदल दो, चिन्ह बदल दो। और अगर हमें ए का सी के सापेक्ष या सी का ए के सापेक्ष निकालना है तो बेटा क्या करो, पहले तो जो विपरीत टर्म है, विपरीत टर्म है उनको एक साइड लिखो, उनको विकर्णीय विपरीत, विपरीत नहीं, फिर से सुनो, फिर से सुनो, मैं उल्टा बोला, जल्दी पढ़ना है। जो समान पद हैं, समान पद, उनको बेटा विकर्णीय विपरीत लिख लो। जैसे समान टर्म इन दोनों में क्या है, बी है, बी, बी है, तो इसको विपरीत लिख लो, पहले से विपरीत लिखें, तरीका समझना, तरीका समझना, पहले से ही विपरीत लिखें। अब इनको जोड़ दो, इनको क्या करो, ऐड कर दो। तो जैसे ही आप बेटा इनको जोड़ोगे तो इससे एक कट गया, तो वेग किसका, ए का, किसके सापेक्ष, सी के सापेक्ष, तो इनको आपने ऐड कर देना है, six I cap plus twelve J cap, six I cap plus twelve J cap. और सीखो, और सीखो। कभी हम कहें ए का नहीं, चलो ऐसे लिख लो, वेग किसका, एक्स का वाई के सापेक्ष, कितना दिया गया है, दस जे कैप। हमने कहा वेग किसका, जेड का, किसके सापेक्ष, वाई के सापेक्ष, कितना दिया गया है, दो आई कैप, ठीक है। अब बचा क्या, बचा क्या, हमें वेग निकालना है किसका, वेग निकालना है एक्स का, किसके सापेक्ष, जेड के सापेक्ष, जेड के सापेक्ष, एक्स का जेड के सापेक्ष। तो यहां पर समान टर्म में क्या है, बाई, बाई, ध्यान समझना, क्या ये विपरीत लिखे हैं, आप कहोगे नहीं, विकर्णीय विपरीत नहीं लिखे, इनको विपरीत लिखना है, विकर्णीय विपरीत, विकर्णीय विपरीत, तो ये विपरीत अभी नहीं लिखे हैं। तो आप क्या करो, किसी को बदल लो, बदलना हमें आता है। जैसे ये लिखा है एक्स का वेग वाई के सापेक्ष, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, भी वेग किसका, वाई का, किसके सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष। तो जब हम इसको पलटेंगे तो चिन्ह भी पलट जाता है, चिन्ह भी पलट जाता है। अब इनको बेटा क्या करो, ऐड कर दो, इनको ऐड करो। तो जब आप इनको ऐड करोगे तो यो यो गया, तो वेग किसका, z का, किसके सापेक्ष, x के सापेक्ष। ये कितना हो गया, two i cap plus minus ten j cap, add कर रहे हो तो वैसे two i cap minus ten j cap, ये हो गया, ये हो गया बेटा, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से हमें मिल जाती हैं चीज़ें। तो आप किसी के भी सापेक्ष किसी का भी वेग ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी एक और महत्वपूर्ण चीज़, एक और महत्वपूर्ण चीज़ कि यदि, यदि दो या अधिक वस्तुओं के वेग समान निकाय के सापेक्ष दिए हों, सापेक्ष दिए हों, दिए हों तो सापेक्ष दिए हों तो आपेक्षिक वेग ज्ञात करने के लिए, आपेक्षिक वेग ज्ञात करने के लिए, करने के लिए हम एक वस्तु के ऊपर जाकर बैठ जाएंगे, ऊपर जाकर बैठ जाएंगे तथा उसका वेग दूसरे, उसका वेग दूसरी वस्तु को दिशा बदल कर दे देंगे, दिशा चेंज कर कर, दिशा विपरीत करके दे देंगे, विपरीत कर के दे देंगे। ये बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये पूरी फिजिक्स में लगता है, ये आपको आना चाहिए। आएगा कैसे, लिख मैंने दिया है, अब समझ लेते हैं इसको कि अप्लाई कैसे करना है। समझते हैं, दो वस्तुएं, एक ए और दूसरा बी, दूसरा बी। इसका वेग इधर है कितना we three, इसका वेग इधर है कितना we four.
इसका वेग इधर कितना था we to, और इसका वेग इधर कितना है we one है। बताओ किसके सापेक्ष किसका निकालें। तो आपने कहा कि सर, सर हमें वेग निकालिए बी का किसके सापेक्ष, ए के, ए के सापेक्ष। तो जिसके सापेक्ष ज्ञात करना है उसके ऊपर जाकर बैठ जाओ। किसके सापेक्ष ज्ञात करना है, ए के सापेक्ष, तो हम ए के ऊपर जाकर बैठ गए, ए के ऊपर जाकर बैठ गए, तो हम ए के ऊपर जाके बैठ गए, तो अब ए का वेग खत्म, ए का वेग खत्म। अब ए का वेग हमें दूसरी वस्तु को दे देना है। ए के ऊपर बैठ गया बेटा, ए रेस्ट में आ गई, ए विराम में आ गई। देखो पढ़ लो क्या है कि दो या दो से अधिक वस्तुओं के वेग समान निकाय के सापेक्ष दिए हों तो, ठीक है, आपेक्षिक वेग ज्ञात करने के लिए हम एक वस्तु के ऊपर जाकर बैठ जाएंगे तथा उसका वेग दूसरे को दे देंगे दिशा पलट के। तो बेटा हम जिसके ऊपर जाके बैठ गए वो तो विराम में आ गई। मान लीजिए हम ट्रेन चल रही थी, हम ट्रेन में बैठ गए, बैठ गए तो अपन ट्रेन में बैठ गए तो हमारे लिए ट्रेन विराम में है, क्योंकि अपन तो ट्रेन में बैठे हैं, ट्रेन और अपन साथ साथ चलेंगे, ठीक है। तो ये याद रखना कि जिस निकाय के ऊपर जाकर हम बैठ जाते हैं वो निकाय विराम में आ जाता है। तो ये निकाय आ गया विराम में। अब इसके वेग का क्या करें जो इसके पास थे, तो हमने कहा वो दूसरी वस्तु को दे दो, लेकिन दिशा पलट कर, दिशा पलट कर। तो इसका we to इधर था ना, इधर, तो दिशा पलटो तो we to कहाँ हो गया, इधर हो गया। We to कहाँ हो गया, इधर हो गया। और we one नीचे था, नीचे, तो दिशा पलटो तो we one कहाँ हो गया बेटा, ऊपर हो गया, we one हो गया ऊपर। तो अब देखो इसका वेग कितना हो गया, एक्स में कितना, V two plus V four, V two plus V four I cap, और इसमें देखो तो V one plus V three J cap, V one plus V three J cap, ठीक है। ये तरीका है अपना, बरोबर। और हमने ईयर लॉन्ग मतलब जो अपना रेगुलर बेस होता था उसमें भी बहुत सारे एग्जाम्पल इस पर देखे हैं, सीखे हैं, समझे हैं। अब देखो बेटा अपन चलते हैं नदी में, नदी में, ठीक है। तो बेटा देखो नदी में मेन दो केस होते हैं, क्या होते हैं, दो केस। अच्छा एक चीज समझ लो, नदी में आपेक्षिक गति, ठीक है, तो इसमें दो महत्वपूर्ण स्थितियां होती हैं, ठीक है, दो महत्वपूर्ण स्थितियां, ठीक है। अब देखो कुछ जानकारी दी जाती है, जैसे हम कहें आदमी का वेग स्थिर पानी में, स्थिर पानी में तो इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है आदमी का वेग, आदमी का वेग पानी के सापेक्ष, पानी के सापेक्ष, आदमी का वेग पानी के सापेक्ष, इसका मतलब होता है। ठीक है, तो देखो बेटा ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, हमने कहा एक नदी है, एक नदी है, ठीक है। पहले मैं जर्नल केस करवा दूं क्या? जर्नल केस करवा दें तो फिर आपको जल्दी समझ में आ जाएगा बेटा। नदी में आपेक्षिक गति, ये हमारे पास बेटा नदी है, आदमी यहां से चल रहा है, यहां से चल रहा है और कुछ इस दिशा में चलना शुरू करता है आदमी, इस दिशा में, ठीक है। आ-, आदमी का चाल कितना है? यू है। आदमी का चाल कितना है? यू। और यू चाल किसके सापेक्ष है बेटा? नदी के सापेक्ष, नदी के सापेक्ष। और आदमी थीटा कोण पर यहां से चलता है, ठीक है। अब मान लीजिए अगर नदी नहीं चल रही होती, नदी तालाब होता, स्विमिंग पूल होता, ठीक है, तो क्या होता, ये आदमी यहां से चला यहां पहुंच जाता, कोई दिक्कत ही नहीं होती। तालाब है, ठहरा हुआ पानी है, स्विमिंग पूल है जहां पानी ठहरा है, तो आदमी यहां से चला, इस दिशा में चलता तो यहां पहुंच जाता। लेकिन यहां पर ये नदी है, नदी खुद बह रही है, नदी खुद बह रही है, ठीक है, नदी खुद बह रही है। तो ध्यान देना कि अगर ये नदी स्थिर होती, ये पानी स्थिर होता तो आदमी यहां पहुंचता, लेकिन नदी बह रही है तो आदमी यहां पहुंचेगा क्या? आप बताओ, आप बताओ। तो आप कहोगे नहीं सर यहां नहीं पहुंचेगा। एक्चुअली इस आदमी के पास दो ताकतें हो जाएंगी, एक तो खुद की ताकत इस दिशा में, यहां से थीटा कोण पर कितना यू, खुद की ताकत है, और नदी भी बह रही है बेटा इस दिशा में, इस दिशा में, इस दिशा में, तो नदी की भी ताकत आपको मिल जाएगी। तो जब ये आदमी पानी के अंदर जाएगा, जब ये आद-, आदमी पानी के अंदर जाएगा तो आदमी के पास देखो कौन कौन सी ताकतें होंगी। एक तो खुद की ताकत, खुद की ताकत, ठीक है। आप सोचो कि आप नदी में जाओ और बैठ जाओ, बैठ जाओ पानी में, कोई आपको फेंक दे, फेंक दे, है ना, ऐसे, तो आप अपनी जगह पर बने रहोगे क्या? नहीं, नदी आगे ले जाएगी, नदी आगे ले जाएगी। और अगर आप नदी में तैरने लग गए तो दो ताकतें हो जाएंगी, एक तो आपके तैरने की ताकत और एक नदी की ताकत, ठीक है। तो बेटा नदी अपनी ताकत देगी इस दिशा में, ठीक है। और जो आदमी यहाँ पर तैर रहा है, आदमी की खुद की ताकत कितनी है? यू, यू के दो घटक दे कर लो, you cos theta हो गया इधर और इधर हो गया you sine theta.
U sine theta, U sine theta, ठीक है। तो आदमी के पास यहाँ एक ताकत you cos theta और यहाँ पर एक ताकत u sine theta, u sine theta. मान लीजिए नदी की चौड़ाई कितनी है, डी है, नदी की चौड़ाई कितनी है, डी। तो अब आप बताओ वेग का कौन सा वाला घटक है जो नदी पार कराता था? तो हम कहेंगे नदी पार करना है तो इस दिशा में जाओ, नदी पार करना है तो इस दिशा में जाओ, कहाँ जाओ, इधर जाओ। तो जब आप इधर जाओगे, ठीक है, तभी नदी पार होगी। तो नदी पार करने में लगा समय, नदी पार करने में लगा समय, लगा समय। तो नदी पार करने में कितना समय लगता है, नदी पार करने में कितना समय लगता है बेटा? तो दूरी और बटे चाल। तो दूरी कितनी तय करनी नदी पार करने के लिए, डी, इस दिशा में, इस दिशा में। और नदी पार कौन कराएगा, इस दिशा का ही वेग, वो कितना, you sine theta. तो d upon u sine theta, ये नदी पार करने में लगा समय हुआ। अब देखो अगर ये स्विमिंग पूल होता तो आदमी यहाँ पहुंच जाता, लेकिन ये स्विमिंग पूल नहीं है, नदी है जो बह रही है, तो आदमी यहाँ ना पहुंच के आदमी कहाँ पहुंच जाएगा, आगे पहुंच जाएगा। कहाँ पहुंच जाता है, आगे पहुंच जाएगा। आदमी को यहाँ पहुंचना था, यहाँ पहुंचना था, लेकिन नदी के बहाव के कारण, इस भी वेग के कारण आदमी यहाँ पहुंच जाएगा। तो ये जो एक्स्ट्रा आदमी ने चला, आदमी को यहाँ पहुंचना था, यहाँ पहुंचना, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, तो नदी के कारण, नदी के कारण आदमी वहां पहुंचा, ठीक है। अब इस पॉइंट को अपन ओ बोलें तो अब आप बताओ, अब आप बताओ ओ से लेके बी की, बी के बीच की दूरी के लिए कौन जिम्मेदार है, ओ से लेके बी तक कौन पहुंचा रहा है? तो हमने कहा कि नदी रुकी हुई होती तो आदमी ए पर पहुंचता, ए पर पहुंचता, ठीक है, लेकिन आदमी बी पर पहुंचा, किसके कारण, नदी के कारण। तो इसके लिए नदी जिम्मेदार है और इसके लिए आदमी जिम्मेदार है। इसके लिए कौन जिम्मेदार है, आदमी, आदमी। तो जो बी से लेके ओ तक की हम दूरी लिखेंगे तो बी ओ के लिए तो दोनों जिम्मेदार हैं। कैसे, यहां से लेके यहां तक कौन जिम्मेदार हो गया, आदमी। यहां से लेके यहां तक कौन जिम्मेदार हो गया, नदी। कौन जिम्मेदार हो गया बेटा, नदी जिम्मेदार हो गई है। तो ओ से लेके बी के बीच की दूरी अपन कैसे लिखेंगे, तो इसके लिए आदमी भी जिम्मेदार है, मतलब you cos theta भी जिम्मेदार है और नदी भी, भी जिम्मेदार है। तो अपन क्या लिखेंगे, इसका मान हो गया, देखो ओ भी दूरी है, दूरी बराबर होती है चाल गुणा समय, चाल गुणा समय, समय तो कितना है d upon u sine theta, जो नदी को पार करने में लगा समय, d upon u sine theta. और इसके लिए कौन कौन जिम्मेदार है, आदमी खुद और प्लस नदी का वेग भी, नदी का वेग भी, वो भी मिल गया बेटा मैं।
अब आप देखो बेटा, यहाँ पर दो मेन केस होते हैं नदी की गति में, दो महत्वपूर्ण स्थितियां। न्यूनतम समय में आदमी पार करे, न्यूनतम समय में आदमी नदी पार करे, तो न्यूनतम समय में आदमी को नदी पार करने के लिए क्या कहानी होनी चाहिए कि आदमी अपनी पूरी ताकत, पहले ऐसे समझ लो, आ, देखो नदी पार कौन कराएगा, भी कराएगा क्या? नहीं, भी तो इधर बहा ले जाएगा। नदी पार अगर आदमी कर रहा है तो अपनी खुद की ताकत के कारण, खुद की ताकत के कारण। तो हमने कहा कि अगर आदमी अपनी पूरी की पूरी ताकत इधर लगा दे, इस दिशा में चले, तो नदी पार कम समय में कर लेगा ऐसे। अब देखो आदमी ने तैरना शुरू किया इधर, तो आदमी यहाँ पहुंचेगा क्या? हम कहेंगे यहाँ पहुंच सकता था अगर नदी रुकी होती, नदी स्विमिंग पूल होता, नदी नहीं, नदी ना होके तालाब होती, तो आदमी यहाँ पहुंच जाता। लेकिन नदी तो बहती है, नदी तो बेटा बहती है, तो आदमी यहाँ ना पहुंच के यहाँ पहुंच जाएगा। क्योंकि जैसे ही आदमी नदी में जाएगा तो आदमी के पास दो वेग होंगे, एक तो खुद का यू इधर और नदी का इधर, नदी का बहाव इधर, खुद का वेग इधर, ठीक है। तो आदमी यहाँ पहुंच जाएगा। ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी। अब ए बी के लिए कौन जिम्मेदार होगी? नदी। ए बी के लिए कौन जिम्मेदार है? नदी, क्योंकि आदमी तो इधर जा रहा है नदी पार करने, आदमी का खुद का वेग इधर है, नदी इधर जा रही है। तो अब नदी पार करने में कितना समय लगेगा? नदी पार करने में समय कितना लगेगा? और ये न्यूनतम समय होगा क्योंकि आदमी ने अपनी पूरी ताकत, यू की यू पूरी ताकत नदी पार करने में लगा दी। तो नदी पार करने के लिए कितनी दूरी चलनी है? डी, तो डी अपॉन यू, इस दिशा का वेग यू, ठीक है। ए बी का अगर हम मान ज्ञात करें तो ए बी का मान क्या होगा? इधर इस दिशा में कौन ले जाएगा? नदी ले जाएगा। तो नदी का वेग कितना? We into समय कितना? टी, नदी पार करने का तो V into D by U, D by U. अच्छा, आप मैथमेटिक्स से भी ज्ञात कर सकते थे, मैथ से भी बेटा आप ज्ञात कर सकते थे कि नदी पार करने में न्यूनतम समय कब लगेगा। तो देखो पिछले केस में जब आदमी जा रहा था, कहाँ? इधर जा रहा था, इधर इधर, तब नदी पार करने में समय लगा था D upon U sine theta, D upon U sine theta. अब हमें इसका मान करवाना है मिनिमम, मिनिमम। तो इसका मान मिनिमम करवाने के लिए ये जो साइन थीटा है इसका मान होना चाहिए बेटा मैक्सिमम। कैसा बेटा? मैक्सिमम, ठीक बा सर, ठीक बा। तो साइन थीटा का मैक्सिमम मान कितना होता है? तो साइन थीटा का मैक्सिमम मान होता है बेटा वन। तो थीटा का मान कितना हो गया? नब्बे डिग्री। मतलब आदमी को किस कोण पे तैरना चाहिए? नब्बे डिग्री पर। ये नदी का बहाव इससे नब्बे डिग्री पर। थीटा बराबर कितना होना चाहिए? नब्बे डिग्री। नदी के बहाव से नब्बे डिग्री पर तैरना चाहिए। और थीटा का मान अगर वन हो गया तो टी का मिनिमम मान कितना हो गया? डी बाय यू, ठीक है। ऐसा एक ये वाला केस होता है।
अगला केस, नदी को न्यूनतम पथ पर पार करना, या हम कहें आदमी नदी के विपरीत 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 किनारे पर पहुंचना चाहता है, किनारे पर पहुंचना चाहता है, विपरीत किनारे पर पहुंचना चाहता है। आदमी कहाँ पहुंचना चाहता है? नदी के विपरीत किनारे पर। तो बेटा इसके लिए क्या कहानी होनी चाहिए? तो देखो, आदमी यहाँ से चलता है और उसको सामने पहुंचना है, यहाँ से चल के आदमी को सीधा सामने पहुंचना है, तो ये कब संभव है? देखो, आदमी नदी में जाता है तो आदमी के पास नदी की ताकत तो यहाँ होती है, नदी इसको यहाँ ले जाएगी। अगर आदमी अपनी ताकत नहीं भी लगाए ना तो नदी इसको यहाँ ले जाएगी। तो हम कहेंगे इसको देखो, आदमी को पहुंचना है यहाँ, यहाँ से पहुंचना है यहाँ, तो हम करें, हम कहें कि आदमी को क्या करना चाहिए, कुछ ताकत इस दिशा में लगाना चाहिए ताकि ये अपने आप को बैलेंस कर ले, इस नदी को बैलेंस कर सके, ठीक है। तो अगर आदमी को न्यूनतम समय में नदी पार करना है तो देखो सुनो, याद रखना कि आदमी को किस दिशा में चलना चाहिए, इस दिशा में, इस दिशा में। मान लीजिए यहाँ से कितने कोण पर, यहाँ से थीटा कोण पर, यहाँ से थीटा कोण पर आदमी को चलना चाहिए। अगर आदमी यहाँ चला थीटा कोण पर तो देखो इसके दो घटक करो, एक इधर एक इधर, इधर you cos theta और इधर you sine theta. तो जब आदमी नदी में होगा, ये आदमी नदी में होगा तो आदमी के पास दो घटक होंगे, मतलब वेग कौन कौन से होंगे। देखो नदी का वेग इधर होगा आदमी के पास, खुद का वेग का इधर वाला घटक कितना है u sine theta, u sine theta, और इधर वाला घटक कितना है you cos theta. अब आदमी क्या चाहता है, हम सीधे इधर ही पहुंच जाएं, ना इधर जाऊं ना इधर जाऊं, ना इधर जाऊं ना इधर जाऊं, सीधे इधर पहुंच जाऊं। सीधे कहां पहुंच जाऊं बेटा, यहां पहुंच जाऊं। तो उसके लिए क्या आवश्यक है कि ये वाला वेग का घटक इसको कैंसिल कर दे, मतलब v का मान किसके बराबर हो जाए, u cos theta के। V का मान बराबर हो जाए बेटा u cos theta के, इधर का वेग घटक बराबर इधर के वेग का घटक हो जाए। तो यहाँ से cos theta का मान कितना मिल जाएगा हमें, cos theta का मान मिल जाएगा v upon you. और ये केस कब संभव है, u का मान ज़्यादा होना चाहिए v से। अगर ऐसा नहीं हुआ तो cos theta का मान एक से ज़्यादा हो जाएगा, अगर v ज़्यादा u कम तो cos theta एक से ज़्यादा हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो u आदमी की खुद की ताकत ज़्यादा होना चाहिए किससे, नदी के वेग से, ठीक है बेटा, ऐसा। तो ये केस तभी संभव है, इस तरीके से नदी पार हो जाएगी। और नदी पार करने में समय कितना लगेगा, तो समय पार कौन कराएगा, कौन सा घटक कराएगा, नदी की चौड़ाई है डी। अब ये तो एक दूसरे को खा गया, ये तो एक्स में चलाते हैं, नदी पार कौन कराएगा, you sine theta, तो इधर लिखेंगे you sign नहीं, दूरी कितनी d upon u sine theta.
इस तरीके से ये समय लग जाएगा बेटा। तो ये दो केस होते हैं, याद रखना, याद रखना। नदी को न्यूनतम पथ पर पार करना है तो v बराबर कितना होना चाहिए, u cos theta के बराबर होना चाहिए। और न्यूनतम, न्यूनतम समय में नदी पार करना चाहिए, कर, पार करने के लिए आदमी को नदी से 90 डिग्री के कोण पर चलना पड़ेगा, 90 डिग्री के कोण पर चलना पड़ेगा, आदमी को अपनी पूरी ताकत इधर लगा देनी पड़ेगी। हो, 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 कि दिल परदेसी हो गया। हम्म, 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 हम्म। सवाल, सवाल आ जाओ, सवाल, सवाल। एक तैराक स्थिर जल में 12 किलोमीटर के वेग से तैर सकता है। स्थिर जल में कितने वेग से तैर सकता है? 12 किलोमीटर। तो ये आदमी की खुद की ताकत है, यू का मान, यू का मान। नदी में बह रहे जल का वेग इतना है, तो जल का वेग मतलब नदी का वेग, ये भी का मान हो गया है। प्रारंभिक बिंदु के ठीक विपरीत किनारे पर स्थित बिंदु के लिए उसे नदी के प्रवाह के सापेक्ष किस दिशा में तैरना चाहिए, निगतम पूर्णांक में उत्तर दीजिए। ठीक है, तो देखो बेटा, क्या कौन सा वाला केस है, पहला वाला दूसरा वाला केस पहचानना है। ये नदी है अपनी, आदमी क्या चाहता है, आदमी चाहता है हम ठीक विपरीत किनारे पर पहुंच जाएं, मतलब हम यहां से चलें, यहां से चलें और तबड़क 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 यहां पहुंच जाएं, यहां पहुंच जाएं। तो किस कोण पर चलना चाहिए? तो हमने कहा कि मान लीजिए यहाँ से थीटा कोण पर चलना चाहिए। यहाँ से कितना कोण ले लिया हमने, थीटा ले लिया। इधर आदमी का वेग यू, नदी का वेग तो इधर होता है, नदी तो यहाँ बहती है भी वेग से। तो आदमी अगर ठीक विपरीत किनारे पर पहुंचना चाहता है तो हमें मान मिलता है v is equal to U cos of theta, v बराबर u cos theta. V का मान कितना है, 6 है, u का मान कितना है, 12 है, दोनों ही किलोमीटर प्रति घंटे में तो कट जाएंगे, इंटू कॉस ऑफ थीटा। तो थीटा का मान यहाँ से कितना आ गया, कॉस थीटा का मान यहाँ से आ गया, cos theta is equal to एक बटे दो, और थीटा का मान कितना आ गया, 30 डिग्री आ गया। थीटा का मान कितना आ गया, 30 डिग्री। और अगर थीटा का मान 30 डिग्री हो गया तो, तो, तो ये वाला कोण आपसे जो सवाल में पूछा गया है, गया है कहाँ से, थीटा हमें मिल गया कि ये कोण कितना होना चाहिए, 30 होना चाहिए, आंसर आ गया अपना, आंसर आ, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन पूछा क्या गया है कि नदी के प्रवाह की दिशा के सापेक्ष, तो नदी की दिशा इधर होती है, नदी इधर बहती है, नदी कहाँ बहती है, इधर, तो यहाँ नदी के प्रवाह से ये कितना कोण बना रहा है, तो नदी के प्रवाह की दिशा से ये वाला कोण हुआ, ये वाला कोण, तो ये कोण कितना हो गया 180 माइनस थीटा, तो आंसर हो जाएगा 150 डिग्री, 150 डिग्री, ये 30 है। तो दो केस होते हैं, न्यूनतम समय में नदी पार करना, ठीक विपरीत किनारे पर पहुंचना। सवाल पढ़ के आपको समझना कि कौन से वाले केस की चर्चा की जा रही है।
ठीक है, ऐसा। अब देखो इस क्वेश्चन को आप ट्राई करना, ये भी नदी पर आधारित है, ये आपका होमवर्क है, ट्राई करना, ठीक है, ट्राई करना। वैसा ही सवाल है, कौन सा वाला केस है, ठीक है विपरीत, सीधे विपरीत पहुंचना चाहता है, सीधे विपरीत पहुंचना चाहता है, कोशिश करना बेटा, है ना। चलिए अब अपन वर्षा में आपेक्षिक गति पढ़ लेते हैं। किसमें? वर्षा में आपेक्षिक गति। वर्षा में आपेक्षिक गति कैसे पढ़ोगे, एक सवाल मैं आपको करवाता हूं, इसी से सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ध्यान देना। बेसिक तो आपको पता होंगे ना, है ना। एक बार जब क्वेश्चन देखो तो बेटा आ, क्या बोलते हैं, थोड़ा ध्यानपूर्वक देखना, पेन पेपर लेके देखना, है ना। और जैसे मैंने क्वेश्चन करवाया आपको बिल्कुल क्लियर हो गया तो कोई बात नहीं, अगर कुछ कंफ्यूजन है तो क्वेश्चन पढ़ के आप पेन पेपर लेके खुद से डायग्राम बनाना और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करना। एक आदमी भी चाल से चल रहा है तथा वह देखता है कि वर्षा ऊर्ध्वाधर नीचे आ रही है, आ रही है। कौन देखता है? आदमी देखता है, तथा वह देखता है, तथा वह देखता है, मतलब ये आदमी के सापेक्ष, आदमी के सापेक्ष वर्षा की चाल है, वर्षा की चाल है, आदमी के सापेक्ष वर्षा की चाल। तो देखो, देखो वर्षा किस दिशा में हो रही है हमको नहीं पता, हमके नहीं पता। हमने कहा कि वर्षा के पास वेग के दो घटक हैं, एक घटक इधर है वेग का, बारिश के वेग का एक घटक इधर है we one, दूसरा घटक है इधर we to, ये दो घटक हैं। अब आप देखिए आदमी इधर है, इधर है आदमी, ये है आदमी है। आदमी किस वेग से चल रहा है? भी वेग से, तो आदमी को चला दो इधर भी वेग से, भी वेग से। अब आदमी देखता है, आदमी के सापेक्ष वर्षा की चाल, आदमी देखता है कि वर्षा ऊर्ध्वाधर है, तो आदमी के सापेक्ष के लिए अपन को क्या करना है? आदमी के सापेक्ष वेग ज्ञात करना है तो क्या करना है? हमने बताया था कि आदमी के ऊपर जाकर बैठ जाओ, आदमी के ऊपर जाकर बैठ गए, आदमी का वेग खत्म, आदमी का वेग खत्म। अब हमें आदमी का वेग इसको देना पड़ता है दिशा पलट कर, दिशा पलट के। अब वर्षा, वर्षा कैसी दिखाई दे रही है, इसको वर्षा कैसी दिखाई दे रही है, सिर्फ ऊर्ध्वाधर नीचे, ऊर्ध्वाधर नीचे। तो बताओ वर्षा ऊर्ध्वाधर नीचे कब दिखाई देगी, कब दिखाई देगी? तो आप कहोगे जब ये वाला वेग का घटक इसको बैलेंस कर ले, या हम कहें ये वाला घटक इसको खा जाए, तो यहाँ से we one का मान कितना आ गया, वी के बराबर। वर्षा के सवाल हैं, ऐसे ही डील करना है। चलो एक कहानी होगी, हमें we one का मान मिल गया, अब हमें we to निकालना है। अब देखो क्या होता है, क्या होता है, ये आदमी भागने लगा। अब आदमी अपनी चाल को बढ़ाकर टू भी कर लेता है। जो आदमी चल रहा था ना, ये ये पगला आदमी, ये अपनी चाल को कर लिया है टू भी, आदमी ने अपनी चाल कितनी कर ली है, टू we, to भी चाल कर लेता है तो उसे वर्षा ऊर्ध्वाधर से 30 डिग्री पर प्रतीत होती है। देखो आदमी अपनी चाल बढ़ा लेगा तो वर्षा का वेग तो बदलेगा नहीं, वर्षा का वेग इधर कितना था, वी वन था, वी वन ही रहेगा, इधर कितना था, वी टू था, वी टू ही रहेगा। आदमी ने अपनी चाल बढ़ाई बढ़ाई है तो इसको क्या लगता है कि वर्षा ऊर्ध्वाधर से 30 डिग्री पर आ रही है, ऐसा आदमी को लगता है, मतलब आदमी के सापेक्ष वर्षा की चाल। तो हम आदमी के ऊपर जाके बैठ गए, आदमी का वेग खत्म, आदमी का वेग हमने इसको दे दिया, दिशा पलट कर। तो अब देखो इसके पास नेट, नेट वेग कितना बचा, इसका मान हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, इसका मान कितना आ चुका है, भी आ चुका है। तो देखो बादल को देखो, काले मेघा काले मेघा, इधर देखो तो आदमी तो विराम में है, इधर वेग भी, इधर वेग टू भी, तो नेट कितना वेग बचा, इधर बचा कितना भी, इधर बचा है कितना भी, और इधर नीचे है we to, नीचे कितना है बेटा we to है, ठीक है। ये आदमी देख रहा है, ये आदमी है, हम उसके ऊपर बैठे हुए हैं, ये आदमी है, हम उसके ऊपर बैठे हुए हैं। तो बेटा जो परिणामी वेग आएगा वो इस दिशा में होगा। कौन सा वेग, परिणामी वेग, इस दिशा में, इस दिशा में। और बताया गया सवाल में ऊर्ध्वाधर से 30 डिग्री का कोण बना रिया है, ये ऊर्ध्वाधर से 30 डिग्री का कोण बना रिया है। तो देखो यहाँ पर मैं लिखूंगा टेन थीटा लिख लेता हूँ, tan thirty degree equal to tan theta क्या होता है, लंब, लंब कितना है we upon आधार, आधार कितना है we to, तो यहाँ से we to का मान कितना आ गया V root three, V root three, ये we to का मान आ गया। तो अब हमें we one we to के मान मिल गए हैं। तो वर्षा का वेग हम लिखें, पृथ्वी के सापेक्ष वर्षा का वेग क्या था, तो वेलोसिटी किसका, रेन का, वर्षा का, किसके सापेक्ष, पृथ्वी के सापेक्ष, है ना, ये पृथ्वी के सापेक्ष वर्षा हो रही थी, इधर we one इधर we to, तो we one का मान कितना आया we, we x दिशा में, तो V I cap plus V two, V two का मान कितना है root three V, root three V किस दिशा में, नीचे की दिशा में, तो अपन ने इसको लिख दिया माइनस जे कैप। परिमाण निकालना चाहो तो आप इसका परिमाण भी निकाल सकते हो बेटा, ठीक है। ये तो ये बेटा वर्षा वगैरह की बात हो गई है। हम्म यंग दुईस्लेट कहाँ से आ गया यार, यंग दुईस्लेट तुम इधर मत आओ अभी, यंग दुईस्लेट का अध्याय ही दूसरा है। तो अच्छा, तो चलिए बेटा अपन का एक सेक्शन इसमें रह गया है, वो अपन आगे पढ़ेंगे। देखो कुछ और वर्षा वाले क्वेश्चंस होंगे, PYQ वगैरह, ये हम होमवर्क में आपको दे देंगे। किसमें दे देंगे बेटा, होमवर्क में। तो आप करना, नहीं हो तो बताना कमेंट में, हम बता देंगे। अच्छा, आ, एक रह गया है प्रक्षेप गति, प्रक्षेप गति का एक सेक्शन रह गया है आपका। ये दो घंटे का ही लेक्चर है, मुझे लगता है दो घंटे से ज़्यादा हो गया होगा।
तो उसको, उसके क्वेश्चंस अपन नेक्स्ट टर्न पर क्लास में करेंगे। तो आपको क्या करना है, आप एक बार जो आपके नोट्स है ना, क्लास नोट्स, जहां से भी आपने पढ़ा है, ठीक है, जैसे भी आप स्कूल में ही पढ़ते हैं तो स्कूल के नोट्स में, ठीक है, आप प्रयास बैच में पढ़ रहे थे तो प्रयास के नोट्स हैं, जो भी नोट्स हैं, एक बार उनको रिवाइज करके आ जाना हल्के से, तो उस पर बेस्ड क्वेश्चन PYQ ही करेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन में। जितने भी आपेक्षिक गति के PYQ होंगे, आपेक्षिक नहीं, तल में गति के, तल में गति के, वो PYQ बेटा हम नेक्स्ट टर्न पर करेंगे, ठीक है। स्पीड बढ़ाना है अपन को, जल्दी जल्दी चीज़ें करनी है, समझना है। इस बैच से फ़ायदा उन्हीं बच्चों को होगा जिन्होंने पहले से कुछ पढ़ा हुआ है, पहले से बेसिक्स क्लियर है, क्योंकि एक लेक्चर में एक टॉपिक होगा। अब देखो ये सरल रेखा में गति और तल में गति अपन ने क्लास में सत्रह लेक्चर में पढ़ा था, सत्रह में, यहाँ अपन को एक में पढ़ना है, तो स्पीड बेटा बढ़ानी पड़ेगी। और हम भी बेटा वो ब्रेक नहीं ले सकते हैं, बड़ी धीमे धीमे नहीं चल सकते, नहीं तो होगी कैसी चीज़ें, ठीक है। तो रिवाइज करते चलिए, ठीक है। ये अपना पहला लेक्चर था, आगे वाले लेक्चर्स में अपन क्या करेंगे, PYQ और ज़्यादा इन्वॉल्व करेंगे, ठीक है, थ्योरी वाला पार्ट रिड्यूस करेंगे थोड़ा, ठीक है। तो इस चैप्टर की वैसे भी बच्चों को ज़्यादातर चीज़ें क्लियर होती हैं, ठीक है। अगले जो चैप्टर हैं आपके पास प्लानर, प्लानर है, तो जब आप लेक्चर देखें उससे पहले ना थोड़ा सा एक बार नोट्स को रिवाइज कर लें तो मज़ा आएगा आपको और पढ़ने में। तो फाइनली मैं यही कहूँगा बच्चों, मन लगा के दिल लगा के पढ़ाई करते रहें, ठीक है, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। Thank you so much, tata, bye bye, take care.